सब लोग गुरु ओके अगेन आई से नमस्ते, प्रणाम, सबका बहुत बहुत स्वागत है, अभिनंदन आप सबका आज के वेबिनार में। और आज का वेबिनार का टॉपिक है psychic abilities and cord cutting. Of course हम सब यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं GuruJee Gyan के माध्यम से। एज uh, आप सबको पता है GuruJee Gyan में बहुत सारे कोर्सेज होते हैं conduct, specially related to occult science, and, um, uh, and those courses are for all of us at very reasonable price, जिससे कि हम सब सीख सकें, आगे बढ़ सकें और uh, सृष्टि में अपना योगदान कर सकें। Uh, so before starting, uh, I will uh, like to pray, and uh, हमेशा मैं अपने माता पिता को प्रे करती हूँ since the time of course they are not there now, but of course uh, वो सब कहने की बात होती है। वी ऑल नो के soul lives on and the spirit also. So with that and to all our gurus, चाहे वो स्पिरिचुअल फील्ड में हो या किसी भी और तरीके से हमें असिस्ट करते हों। सो गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ओके ओके सो एक दूसरे से इंट्रोडक्शन तो हम लोग कर ही लेंगे, मैंने पहले ही थैंक यू कर दिया, सो कोर्स का एंड भी कर दिया। सो हमारा आज का टॉपिक है psychic ability with cord cutting. तो ये दो शब्द हुए, आ, आ, जिनके भी ऑडियो ऑन है प्लीज आप ऑफ रख सकते हैं, जब बोलने की बात आएगी तब आप लोग ऑन रख सकते हैं।
नमस्ते। मैं स्टार्टिंग में नमस्ते खाली किया है, बाकी और।
अच्छा अच्छा, प्रमोद जी आप हैं, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, मुझे समझ में सुनाई नहीं दिया, तो मुझे लगा कि किसी की आवाज आ रही है तो आई थॉट। बहुत बहुत नम, नमस्ते, धन्यवाद। ओके, uh, एक मिनट है, one just a minute please, I don't know why. Hello, हाँ, एक जस्ट अ मिनट प्लीज।
Sorry, <clears throat> I think आप लोग सबको मेरी आवाज में कुछ इशू हो रहा है?
नहीं मैडम, बड़, बहुत अच्छा क्लियर आ रहा है।
नो मैम, परफेक्ट आवाज।
नो, एकदम क्लियर है।
ओके, because आया कि आवाज कट हो रही है, इसके लिए the call was for that. So हम स्टार्ट करते हैं।
सही है।
So psychic ability with cord cutting, ये दो आप बोल सकते हैं दो डिफरेंट टॉपिक्स हैं, राइट? और ये दो टॉपिक्स को एक साथ जोड़ा गया एक तरह से, क्योंकि आ, अब जोड़ा गया है तो इसका मतलब कि वहाँ पे कुछ तो रिलेशनशिप होगा जिसकी वजह से हम दो जनों को, दो चीज़ों को जोड़ सकते हैं, right? So why, excuse me, किसका ऑडियो अगेन ऑन है प्लीज?
मैम प्रमोद जी का।
प्रमोद जी प्लीज ऑडियो को ऑफ रख लीजिए प्लीज। ओके, सो ये दो शब्दों से जुड़ा है और ये दो शब्द ऐसा नहीं है कि ये ऑटोमेटिकली जुड़े हुए हैं, पर ये शब्द मैंने जोड़े हैं। ओके, द रीजन क्यों मैंने जोड़े हैं, क्योंकि आ, जब हम साइकिक एबिलिटीज की बात करते हैं, आप सबने साइकिक एबिलिटीज वर्ड सुना होगा, most of you are from healing world, right? So आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने साइकिक एबिलिटी सुना है और कितने लोग हैं जिन जो बोलेंगे कि नहीं हमने आज तक कभी सुना ही नहीं है, हमें पता ही नहीं है क्या है। ऑफकोर्स फिक्र मत करिए, मैं आपको एक्सप्लेन करने को नहीं बोलूंगी, आपको भी क्ला, आपको क्लास नहीं लेना है, क्लास मैं ही लूंगी। लेकिन अगर आपको पता है और आपको ऐसा लगता है कि आप कुछ अ, बोल सकते हैं तो ज़रूर बोलिए। So if I am when I am asking you can always reply at that time, otherwise I will continue further. तो जैसे कि I think Pramod ji को तो पता है साइकिक एबिलिटीज क्या है, है ना Pramod ji?
Yes ma'am.
So psychic कैसा वर्ड लगता है? हिंदी का वर्ड लगता है, इंग्लिश का वर्ड लगता है? हिंदी में भी ऑफकोर्स साइकिक का वर्ड होगा, लेकिन अभी जब हम वर्ड साइकिक की बात कर रहे हैं तो कहाँ से आया होगा ये वर्ड, आपको क्या लगता है?
बोलिए थोड़ा थोड़ा तो कुछ तो बोलिए, कुछ गेस वर्क करिए।
ये वर्ड्स इंग्लिश का ही है।
हाँ,
इंग्लिश वर्ड वर्ड तो इंग्लिश का ही है।
सो ये ग्रीक वर्ड है psychic means psychos. Okay, psychos is a word, उससे ये साइकिक वर्ड लिया गया है। ओके, तो जब हम साइकिक की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे पहली चीज क्या आती है कि साइकिक सेंस, राइट? मतलब हमारे सेंसेस से समथिंग रिलेटेड है, करेक्ट? और सेंस क्या होता है हमारे, वो हमें मालूम है कि हम देख रहे हैं तो वो एक सेंस है, सुन रहे हैं तो एक वो सेंस है, टेस्ट कर रहे हैं तो वो एक सेंस है, सूंघ रहे हैं तो वो एक सेंस है, राइट, करेक्ट और नो? टच कर रहे हैं तो उससे भी हमें एक सेंस है वो हमारा, राइट, करेक्ट और नॉट? हमारी इंद्रियाँ हैं जिनसे कि हम अलग-अलग तरह की चीजों को महसूस कर सकते हैं, समझ सकते हैं, देख सकते हैं, राइट, करेक्ट? हमें आँखें दी हैं भगवान ने, जिससे हम देख पा रहे हैं, राइट? तो अगर हम ये सब चीजें हमारी नॉर्मल सेंस से देख पा रहे हैं तो फिर हम साइकिक एबिलिटी में क्या डेवलप करने आए हैं? क्योंकि ये तो एक नॉर्मल सेंस है जो हम सब में है, और बचपन से जैसे हम पैदा हुए हैं वैसे वैसे हम सब कुछ देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, अ, महसूस भी कर पा रहे हैं, टच भी कर पा रहे हैं, और, अ, साथ-साथ स्मेल और स-, ये भी कर पाते हैं, टेस्ट भी कर पाते हैं, right? So then that means that is something which we all are born with, that is something which belongs to all of us, right? Unless हम इन चीज़ों में हो सकता है we can be deaf, we can be dumb, we can be, uh, I mean it's possible कि, uh, uh, maybe your eyesight is not working, that वो पॉसिबिलिटी है, लेकिन otherwise if all these things are there, your, you are a gifted person in normal sense, then in that case ये एबिलिटीज आपके पास हैं, राइट? बट फिर भी उसके बावजूद हम क्यों इतना, हमको ऐसा लगता है कि हम कुछ लोग ज़्यादा अच्छी तरह से सुन पाते हैं, कुछ लोग ज़्यादा अच्छी तरह से देख पाते हैं, कुछ लोग ज़्यादा अच्छी से सूंघ पाते हैं। सो इज इट कि उन्होंने कुछ ऐसा स्पेशल किया है कि वो ये सब चीज़ें कर पा रहे हैं और वो चीज़ें हमें नहीं पता है, राइट? आपको ऐसा लगता होगा ना, कई बार ऐसा होता है कि हमारे कुछ दोस्त हैं, हमारे कुछ लोग हैं, हमारे फ्रेंड्स हैं, फ्रेंड सर्कल में हैं, या हम इवन हीलिंग के अंदर हम ये महसूस करते हैं, बट वहाँ पे क्या हम देख रहे हैं आँखें खोल के? क्या हम वो देखने की कोशिश कर रहे हैं जो कि एक नॉर्मल इंसान देख पाता है, या हम उसके बियॉन्ड देखने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ उससे आगे, कुछ उससे बेहतर?
कुछ, कुछ उससे इस जगह पे जो कि नॉर्मल आईसाइट से जहाँ तक हम नहीं पहुँच पाते हैं, राइट? मोस्ट ऑफ अस जितने भी यहाँ पे लोग हैं, काफी तक ऐसे लोग हैं जो हो सकता है आकाशिक रीडिंग करते होंगे, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि, अ, टैरो कार्ड रीडिंग करते हैं, ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो कि, अ, मे बी रेकी ऑल्सो करते हैं, और उसके अंदर वो आसानी से मेडिकली इंट्यूटिवली बता पाते हैं कि कौन सी जगह पे क्या बीमारी है, क्या रोग है, क्या दर्द है, कहाँ पे कैसा हो रहा है, right? So does is that something which is very apparent? क्या वो हमारे सामने वो चीज़ दिखाई दे रही है, या हम ऐसा देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं जो कि चीज़ सामने नहीं दिखती है, लेकिन हमारी दृष्टि, हमारी सोच, हमारे सुनने की कैपेबिलिटी जो नॉर्मल कैपेबिलिटी है उससे ज्यादा एक्सपोनेंटली वाइडन हो रही है, बेटर हो रही है, right? Correct? That's the reason वो हम चीजें देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं जो कि एक normal capacity of a person नहीं हो पा रही, राइट? सो एक हुआ कि एक तो आपका एक नॉर्मल कैपेसिटी है आपका, राइट, जो कि इटसेल्फ हर इंसान में सेम नहीं होती है। In spite of the fact that we may be born with them, in spite of the fact that we may have the same structure, the same physical, uh, way how we look, जैसे हम लगते हैं, पर उसके बावजूद हमारे सब में कहीं ना कहीं भिन्नता है in terms of the utilization of these psychic abilities, right? और ये तो हम उससे आगे की बात कर रहे हैं जहाँ पे हम उनको यूटिलाइज कर रहे हैं, where we are going, expanding our consciousness, right? Correct? So that means those psychic term या psychic abilities जो है, अगर हम एक नॉर्मल टर्म के हिसाब से सोचें तो it is something which means of the mind, right? दिमाग। सो, इसका मतलब जिसके पास अच्छी Psychic एबिलिटी है उसका दिमाग तेज होना चाहिए। That person is someone who has a higher intuition, higher power, and also something which is connected to the soul, where वो पर्सन किसी से भी कनेक्ट, क्योंकि कोई भी चीज को अगर आपको महसूस करना है, उस चीज को सुनना है या इवन समझना है, तो आपका उस चीज से कनेक्शन होना जरूरी है। अगर आप उससे कनेक्ट ही नहीं होते हो, आप, आपका दिमाग कहीं और ही किसी दिशा में चल रहा है, तो क्या आप वो चीज को देख पाओगे? अभी मैं आप सबसे पूछती हूँ, आप लोग सब में से कितने लोग हैं जो रेकी करते हैं? How many of you are doing Reiki या any kind of a intuitive healing? कितने लोग करते हैं?
हम्म, कोई नहीं करता है? Okay, quite a surprising thing. मतलब ग्रुप में आ, इतने सारे लोग हैं, उसमें से।
मैं कर।
Ma'am, raised my hand.
हाँ, sorry, you are, I I can't see your.
I'm sorry, like I was, ra- I was sorry. My name is Manali.
Okay.
Okay, I'm a new joinee and I've just started with Reiki level 1.
हाँ,
So I'm practicing and going towards level 2.
Okay, wonderful. Okay,
Me also, ma'am.
Ma'am
so आपने जब आप रेकी का हीलिंग कर रहे हो, सो आपको क्या लगता है जब आपकी, of course you are in level one, so in level one you are doing more of a self healing,
I'm also doing.
Yes, ma'am.
right? Correct. So जब आप सेल्फ हीलिंग कर रहे हो and when you keep your hand on that body part, right, like आपके पास ट्वेंटी फोर ट्वेंटी सिक्स जो आपके बॉडी पार्ट्स के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट पोजिशंस पे आप जब हीलिंग करते हो, राइट, सो आपको वो हीलिंग करते हुए कुछ uh, महसूस होता है आपके हाथों में?
Yes. Mm-hmm. Yes, ma'am. Saw magical results. Like I'm amazed, like I saw, I didn't even think that ever I would be able to do it. But it's not me, but yes, with divine grace, divine blissfulness, I have really felt the magic, ma'am.
hmm.
Thank you.
No, no, that's fine. Yes, good. You are appreciating, you are expressing your gratitude. But जो आप बोलना चाह रहे हो, इसका मतलब कि जब आप अपने हाथ कोई पोजीशन पे रख रहे हो, आपको गर्म है, ठंडा है, आपको कैसा, आप उस जगह पे फ्लो है, एनर्जी फ्लो है, वो सब आपको महसूस हो रहा है, right? Correct?
Uh, not all, all the time, ma'am. I'm like doing the healing.
हाँ।
Uh, I'll just share my experience. He uh, few days like I was having a lot of uh, pain uh, on the leg, uh, or uh, you know maybe uh, someday I had a headache.
हम्म।
Okay, so whenever I had applied that Reiki and you know with divine grace and blissfulness, it was healed.
हाँ। Okay. Okay. So it has got healed. So here what has happened is, uh, what you're trying to say is that without your seeing, without your understanding, because Reiki is such an energy, obviously energy flows wherever your attention goes, or if you're keeping just by hand and not even you uh, understanding whether that place has a pain or not, मतलब आप उसमें कोशिश भी नहीं कर रहे हो, उसके बावजूद एनर्जी इटसेल्फ के पास अपनी नो how है, उसके पास अपनी विजडम है, वो समझती है कि उसको कितने एक्सटेंट तक जाना है और कहाँ तक जाना है और कैसे उसको हील करना है, Right?
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Right. Mm-hmm.
Correct? Right?
Ji ma'am. Ji ma'am.
हाँ, करेक्ट।
Mm-hmm.
सो ये आप अपने सेल्फ हीलिंग के लिए कर रहे हो, करेक्ट? अब जैसे जैसे आप बढ़ोगे इस फील्ड के अंदर, जैसे आपने कहा कि आपका ये फर्स्ट लेवल है और आप धीरे धीरे इसमें ऑब्वियसली आगे एडवांस करोगे, तो जैसे जैसे आप एडवांस करोगे, आप क्लाइंट्स के लिए भी रेकी करोगे, आप तो कभी कभी क्लाइंट आपसे पूछेगा कि मुझे तो सर में दर्द हो रहा है, राइट, या मुझे बॉडी में यहाँ पे पेन हो रहा है, करेक्ट।
Ji ji. Mm-hmm. Mm-hmm. जी मैम। हम्म
और जब वो आपको ऐसा बोलेंगे या बोलेंगी तो वो आपसे एक्सपेक्ट करेंगी कि आप उनको बताएँ कि वहाँ पे आपको क्या महसूस हो रहा है और किस प्रकार से दिख रहा है, करेक्ट, राइट।
जी। हम्म, ओके ओके। हम्म।
हाँ, सो जब आप ऐसा करने की के लिए की क्षमता को बढ़ाने की कोशिश करोगे या उसके ऊपर कार्य करने की कोशिश करोगे तो obviously that requires for you to connect to the body of that person, है ना, करेक्ट। आपको उन जने की बॉडी से कनेक्ट होना होगा, और जब उनके बॉडी से कनेक्ट होना होगा तो चाहे वे कोई भी ऑर्गन है, चाहे वे कोई भी चीज है जो उनकी बॉडी में है, वो चीज अगर आपको दिखाई देगी और उसके अंदर कहाँ पे क्या रंग या रूप दिखाई दे रहा है, उस हिसाब से आप उनको एक प्रकार की रीडिंग भी दे सकोगे और हीलिंग भी कर पाओगे।
राइट। हम्म। हम्म,
Okay, so that is how the healing and the reading works, right, correct.
okay okay.
So therefore in any kind of a, uh, in, in this field, what is important is कि आपको एक साइकिकली एडवांस होना चाहिए जैसे जैसे आप इस जर्नी में आगे बढ़ोगे।
hmm hmm.
Okay, so psychically Advance का मतलब ये होता है जहाँ पे कि आप हर चीज को महसूस कर पाते हो थ्रू योर सेंसेस, आप हर चीज को देख पाते हो, सुन पाते हो, समझ पाते हो।
Yes ma'am, yes, absolutely.
Okay, that is how your psychic ability means. And of course it is going much more further than that, which also means कि आप एनर्जेटिकली कहाँ पे फैटीग महसूस कर रहे हो, क्योंकि जब आपका क्लाइंट है वो बीमार है, राइट, उसको उसके अंदर उतनी ताकत नहीं है, उसके अंदर उतनी क्षमता नहीं है इन टर्म्स ऑफ फिजिकली और मेंटली, तो कहीं ना कहीं उसके साथ ऐसे लोग भी होंगे जुड़े हुए, या ऐसी रिलेशंस जुड़े हुई होंगी, या ऐसी चीजें जुड़ी हुई होंगी जो कि उसकी वह चीज को खींच रही है, उसकी एनर्जी को खींच रही है। सो वहाँ पे आता है इम्पोर्टेंस और understanding of cords. Okay, so हम ऑफ कोर्स कॉर्ड्स के बारे में समझेंगे और Psychic Abilities के बारे में भी समझेंगे, but this is just a gist of it जो सम, मैं पहले स्टार्ट करने के लिए पहले बताना चाहती थी। आई थिंक आपने शिप्रांजलि जी ने आपने हाथ रेज किया हुआ है, आप कुछ कहना चाहती हैं?
हम्म, बोलिए।
नो मैम, वो मैं भूल गई डाउन करना, सॉरी।
ओके, आप हटाइए। और शिखा जी आपने
Yes.
Ma'am, I was just wanted to say I also done Reiki.
अपनी आवाज को ठीक करिए, आपकी आवाज नहीं आ रही है, ब्रेक हो रही है।
So Reiki में I've also uh,
आवाज ब्रेक हो रही है, प्लीज।
felt the presence of all.
hmm,
अब आ रही मैम? हेलो, मैं मैसेज कर देती हूँ मैम।
हाँ बोलिए। हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, आप अपनी आवाज को ठीक कर लीजिए फिर आप बात कर सकते हैं।
नेटवर्क अब आ रही है मैम?
हाँ बोलिए, बोलिए।
मैम ये कह रही थी कि I have also done Reiki and in Reiki we can feel the aura of the person also and chakras के मूवमेंट भी फील हो जाते हैं या कौन से अंडर एक्टिव है।
hmm हम्म
एंड लेवल थ्री पे साइकिक सर्जरी भी सीखा है। वैसे uh, दूसरों क्लाइंट्स पे नहीं प्रैक्टिस किया, खुद पे और फैमिली मेंबर्स पे ज्यादा किया है। बट जैसे हैंड्स में टिंगलिंग सेंसेशन, आईज में, बॉडी में हीट निकलना, वो सब फील होता है वाइल गिविंग द एनर्जी, और मतलब वो मतलब फील होता है properly.
हम्म या करेक्ट, Right right correct, yes.
And जैसे जैसे सिंबल्स और एडवांस करते हैं उतना ज्यादा, जैसे उ- उतना ज्यादा और फील होता है, मतलब लेवल टू थ्री के मतलब उस पे करके।
हाँ करेक्ट, सही बोल रही हैं आप। Okay Okay.
Yes ma'am.
So जो साइकिक टर्म है वो ग्रीक वर्ड से लिया गया है जिसका नाम है साइकोस। और जैसे मैंने बात की कि it refers to being something related to the mind and pertaining to the soul, right? So इसका मतलब है कि बेसिकली हम किसी, वी हैव दैट एबिलिटी, हमारे अंदर वो तौर तरीका है, हम वो जानते हैं, हमारे अंदर वो क्षमता है जिसके द्वारा हम आर, हमारे फिजिकल सेंसेस का जो स्कोप है, उनकी जो इंसाइट है, उसको बढ़ा सके, उसको उसमें बढ़ोतरी कर सके, राइट, करेक्ट। सो अब आप स्पिरिचुअली, क्योंकि हम सब स्पिरिचुअल वर्ल्ड से हैं, चाहे आप रेकी कर रहे हो, चाहे आप कोई भी प्रकार की हीलिंग कर रहे हो, कहीं ना कहीं this is connected to the spirituality, right? So therefore यहाँ पे हम अपने कॉन्शियसनेस को उतना बढ़ा रहे हैं जहाँ पे हम सेंसिटिव हैं। देखिए, दूसरों की एनर्जी की तरफ सेंसिटिव होना हमको एम्पैथ्स बनाता है, राइट? जब हम अ, इस लाइन में हैं तो हम में ये कैपेबिलिटीज होती हैं जहाँ पे हम लोगों के सेंटिमेंट्स, उनके इमोशन से कनेक्ट होते हैं। इसीलिए तो हम उन ये सर्विंग का भाव रखते हैं, हम ऐसा भाव रखते हैं कि हम लोगों की मदद करें, right? Why? Because we have somewhere the feeling of towards them. We can catch these, we are sensitive towards feeling of the towards the others, है ना? सो वही हमारी इंट्यूटिव कैपेबिलिटी को बढ़ाती है और हम अ, दूसरों को अपने During through these kind of treatments और through these type of healing हम उनको हेल्प करते हैं, मदद करते हैं। सो, uh, अब जो है व्हाट एग्जैक्टली हम इस कोर्स के अंदर कवर करने वाले हैं वो तो ऑफ कोर्स हम बाद में पढ़ेंगे, लेकिन इस पर्टिकुलर वेबिनार में हमारा क्या पर्पस है, हम क्या समझने की कोशिश कर रहे हैं, वो है एक कि साइकिक क्या है, क्या ये ऐसी चीज है जिसके साथ हम पैदा हुए हैं या हम इस चीज को अक्वायर कर सकते हैं, क्या ये ऐसी चीज है जो कि रस्ट हो जाती है अगर हम उसको यूटिलाइज नहीं करें, या ऐसा है कि वो शार्पन हो जाती है जैसे जैसे हम उसको एक इरेजर में डालकर उसको बेहतर करते हैं। जैसे कि आज आप अगर क्लास में आए हैं और अगर आप कोर्स ज्वाइन करते करते हैं तो क्या वह आपकी साइकिक एबिलिटी शार्पन अप करेगा, या आ, आपकी साइकिक एबिलिटी ऐसे ही पड़े पड़े अपने आप क्या वो रस्ट हो जाती है, राइट? क्या हम इसको इनहेरिट करते हैं? क्या ऐसा है कि हम कोई फैमिली में पैदा हुए हैं तो इसकी वजह से हम इंट्यूटिवली अपने आप ही स्ट्रांग पैदा होते हैं? Is it something which is in a part of our DNA, right? ऐसा बात हो सकती है। कई लोग हम में से ऐसा सोच सकते हैं कि क्योंकि हम एक बहुत ही अच्छे साइकिक परिवार को बिलोंग करते हैं जो स्पिरिचुअली बहुत ही इवॉल्व है और जहाँ पे ये सारी प्रैक्टिसेस होती हैं, तो हो सकता है वो हमारे आप अपने आप ही बचपन से ही पैदा होने के साथ ही हमारे को मिला है पैदाइशी, राइट? तो व्हाट, और अगर ये हमारे को मिलता है, अगर हम इसको अक्वायर करते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप ये कोर्स ज्वाइन करते हो, अगर आप ये सीखना चाहते हो या सीखते हो, तो उससे आपको फायदा क्या है? क्योंकि हम तो जानना चाहेंगे ना किसी चीज का फायदा क्या है, अगर मैं उसको किस तरह से यूटिलाइज करूँगी, किस तरह से वो मेरे को बेनिफिट करेगा प्रोफेशनली, पर्सनली, राइट? सो ये चीज हम आज के वेबिनार में समझेंगे। और उसके अलावा Cord cutting, cords क्या है? जब हम कॉर्ड्स वर्ड यूज करते हैं तो कॉर्ड का मतलब क्या है? क्योंकि हो सकता है आप में से कुछ लोगों ने कॉर्ड सुने हो वर्ड्स, और हो सकता है कुछ लोगों ने कभी कॉर्ड वर्ड सुना ही नहीं, पर ऐसे ही टेलीफोन कॉर्ड है या एक नॉर्मल कॉर्ड की हमने बातें सुनी है कि मतलब घर में बहुत सारी कॉर्ड्स होती हैं, you know, मतलब कि एक वायर, राइट? तो वो वायर का रिलेशनशिप हमारे से क्या हो गया? What is it got to do with us? Why are we thinking about it, right? और ये कॉर्ड्स जो हैं, क्या हम इनको देख सकते हैं? क्या हम इनको समझ सकते हैं? क्या वो हमको दिखाई देती हैं? और is it just an energetic cord? और ये कॉर्ड्स हमें किस प्रकार से अफेक्ट करती हैं? How do they affect us? और क्या सारी कॉर्ड्स नेगेटिव होती हैं, पॉजिटिव होती हैं, न्यूट्रल होती हैं, किस प्रकार की कॉर्ड्स होती हैं, right? So what can we do, what can we do about these cords? And जब हम Cord cutting बोलते हैं, whereas I have written here the word cord handling, because I feel cutting may not be the right word.
but cutting, cutting word is worldwide used और ज़्यादातर सब जगह पे हम Cord cutting की ही बात करते हैं। इसके लिए in the course also it was put as cord cutting, but basically what we are doing is not every cord we have to cut. Cord handling would be a more appropriate word, right? So, uh, how does the cord cutting impacts us? क्या उसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है? क्या वो हमको इंस्टेड ऑफ ड्रेनिंग अस, uh, और हम उसको ठीक करने के बजाय वो उल्टे हमको और बर्बाद कर दे, खराब कर दे, राइट? ऐसा भी विचार हमारे मन में आ सकता है कि why do we do it, है ना? करेक्ट। सो ये हमारा वेबिनार का आज का ये पर्पस है, राइट? सो, uh, एज हमने पहला चीज तो ऑलरेडी बात कर ली। सो, आपने देखा होगा बहुत सारे हम में से लोग हैं जिनको के फोरसाइट्स होते हैं, राइट? आप में से कई लोगों को भी होता होगा कि पहले से ही आपको, अ, ऐसा अंदाजा हो जाता है कि कुछ ऐसा होने वाला है, राइट? कभी-कभी हमको ऐसा लगता है कि नहीं, हमको यहाँ नहीं जाना चाहिए, ये चीज़ सही नहीं है, ये जना सही नहीं है, ये, अ, जो हम निर्णय ले रहे हैं वो सही नहीं है, राइट? सो हम इन चीज़ों में बहुत बार अपने, अ, उस दूरदृष्टि दृष्टिकोण के ऊपर बिलीव करते हैं, ट्रस्ट करते हैं, राइट? करेक्ट। और हमारी फैमिली में भी ऐसे कई मेंबर्स होते हैं जिन पे हम डिपेंड करते हैं, जिनको हम बोलते हैं कि क्या आप बताओगे कि मैं ये करूँ या ना नहीं करूँ, राइट? सो ऐसे बहुत सारे प्रीमोशंस भी होते हैं। बहुत बार हमको ऐसी फीलिंग्स आ जाती हैं कि कुछ गड़बड़ होने वाली है, कुछ खराब होने वाला है, या कुछ अच्छा भी होने वाला है, कुछ अच्छी चीजें भी होने वाली है, कुछ अच्छा आने वाला है, ऐसे भी हमें कई बार हो जाती है, राइट? सो ये premonitions, foresights, they are also somewhere the intuitive powers, they are the intuitive understanding. और ये एक और चीज इंपॉर्टेंट क्या दर्शाता है कि कहीं ना कहीं हम सब लोग एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, right? This whole world is connected to one another, that's why we are able to sense things ना। अगर आप, मैं, हर कोई अलग-अलग होता, हर कोई अपने कंपार्टमेंट में होता, तो क्या हम एक दूसरे को से कनेक्ट हो पाते? नहीं हो पाते ना। सो हम, क्योंकि there is a concept of web of life, that is how we are all connected to each other, और इसी कारण से हम ये सब चीजों को महसूस कर सकते हैं कि नेचर के अंदर भी, किसी और के साथ भी और हमारे साथ भी क्या होने वाला है, राइट? करेक्ट। सो अब क्वेश्चन है कि अगर ये सब चीजों को हमें डेवलप करना है, जैसे हमने बात की, तो हम कैसे डेवलप करें, राइट? सो पहली बात तो है कि कई लोग बोलते हैं कि हम बचपन से ही इंट्यूटिवली बहुत स्ट्रांग हैं, राइट? आप में से भी कुछ लोग ऐसे होंगे जो कहते होंगे कि नहीं, हमको बचपन से ही सब कुछ समझ में आ जाता था, हमारे माता-पिता हमको बोलते थे कि अरे तेरे को कैसे पता, लेकिन हमें पता होता था।
और शायद इसकी वजह से हमें कभी कभी डांट भी पड़ती थी। ऐसे कोई लोग हैं आप में से जिसको कभी डांट पिटी है? हम्म कोई है जो जो इंट्यूटिवली स्ट्रांग था और उसको डांट पिटी हो? हाँ बोलिए।
यस मैम, मैं हूँ।
आप हैं?
जी, क्योंकि अ, बहुत सारी अ, चीजें मुझे पहले से जब दिख जाती थी, जब तक उनका अस्तित्व भी नहीं होता था, तो अगर मैं अपनी मदर से शेयर करती थी तो वो मुझे सीधे बोलती थी सपना है, सपने की तरह भूल जाओ, उसको याद रखने की जरूरत नहीं है और इसका रियलिटी से कोई लेना देना नहीं है।
बताइए। हाँ हाँ।
और अ, अगर वो चीज हो भी जाती थी ना तो वो भी वो उस चीज को एक्नॉलेज नहीं करती थी और मुझे वो डिस्करेज ही करती थी इस चीज के लिए कि इसका कोई रेलेवेंस है।
ओके। ओके, तो आपको क्या लगता है कि क्यों डिस्करेज करते होंगे, वाई?
अ, जो प्रोबेबली उनको ये नॉलेज नहीं थी, उनको ऐसा कोई अ, आभास नहीं होता था, तो वो उस चीज की रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं करना चाहती थी मोस्ट प्रोबेबली, या वो चाहती होंगी कि मैं इन सब चीजों में पढ़ के अपने आप को परेशान ना कर लूँ, ये भी हो, एक रीजन हो सकता है।
ओके। ओके, तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं हमें ये लगता है कि शायद ये फालतू की चीजें हैं, क्योंकि एज अ चाइल्ड हमारा ध्यान पढ़ाई की तरफ होना चाहिए या खेल की तरफ होना चाहिए, तो ये सब चीजों में हम क्यों पढ़ें? अगर हम इन चीजों में पढ़ें तो शायद हम अपनी उम्र से ज्यादा देख रहे हैं, उम्र से ज्यादा समझ रहे हैं, right?
यस यस, वो मुझे अक्सर अक्सर ये बात बोलती थी कि आप जो है ना अपनी अ, उम्र से ज्यादा जीने की कोशिश मत करो, लाइफ बहुत बोरिंग हो जाएगी।
Okay okay okay. So good good explanation, thank you. हाँ विजय लक्ष्मी जी, आप बताइए, आप कुछ कहना चाहती थी। हम्म।
जी, मुझे एक्चुअली मैम ना बहुत कुछ चीजें अभी भी जैसे कि पहले से कुछ फील हो जाता है कि समथिंग रॉन्ग या something good is to like to happen.
hmm.
तो ये मैं जब अ, मैं एक्चुअली घर पे ऐसा कोई मेच्योर लेवल में है नहीं जो सुन सके, और सुने सुनते हैं तो सोचते हैं कि मैं पागल हूँ, इस टाइप का कंडीशन मेरा है।
हम्म। हम्म।
और मेरी लास्ट ईयर मेरे मम्मा के साथ ऐसा होने वाला था, लाइक डेथ से पहले मुझे लग रहा था कि डेथ होने वाला है और हम उसको र- रोक सकते हैं अगर हम अ, ये सब चीज करेंगे कि मतलब वहाँ नहीं मतलब ट्रैवल करेंगे तो मोस्ट प्रोबेबली इसको रोक सकते हैं।
हम्म। हम्म।
पर वो लोग मेरा बात नहीं माने। तो ऐसा क्या हुआ ना, वन वीक के बाद वो गए, उसके बाद फिर वही जो निमोनिया अटैक फिर से आया, मतलब स्टेबल होने हो गई थी पर फिर से आया, फिर डेथ हो गया। उसके बाद मुझे और ज्यादा गिल्टी फील हुआ कि ये क्या मेरे लाइक बोलने के या मैं मतलब ये, ये मेरा इंट्यूशन था या इल्यूजन था, मतलब मैं खुद भी गिल्टी जोन में चली गई थी।
हम्म।
तो मैं मुझे लगा कि ये मुझे मेरा इंट्यूटिव अभी अभी भी कुछ ऐसा लग रहा है कि हाँ सब गुड अच्छा कुछ होने वाला है, फील हो जाता है, पर इसका मैं थोड़ा मैं इसको ना हैंडल नहीं कर पाती हूँ इसलिए।
हम्म। Okay okay okay.
Ma'am मेरे साथ भी होता है ऐसे।
हाँ हाँ, बोलिए, आपके साथ क्या होता है?
मैम मैम अ, बहुत रेयर होता है, ज्यादा नहीं होता।
हम्म।
एक बार मतलब मैरिज से पहले की बात है, मेरी एक कजन थी, छोटी थी, तो उसकी मम्मी को मैंने बताया, उन्होंने ऐसे ही पूछा, मतलब उनको ऐसे लगता था कि कुछ बताया होगा, मुझे याद ही नहीं है।
हम्म।
तो मैंने उनको बताया था इनकी मैरिज ना चार साल बाद होगी। तो ना पंद्रह बीस दिन बाद उनकी एंगेजमेंट हो गई थी।
ओके।
तो मेरी मम्मी बोलती कुछ भी बोलते रहते हो तुम, कि ऐसे थोड़ी होता है कि चार साल बाद थोड़ी शादी होगी। फिर उसकी ना कहीं वहाँ पे ब्रेक हो गया। फिर उनकी मतलब थोड़ी देर बाद दोबारा से जब हुई, वो फोर इयर्स के बाद ही हुई थी मैरिज।
हम्म।
उसके बाद ना मेरा जो बेटा हुआ था ना सेकंड वाला, तो मैंने पहले ही बता दिया था कि चार महीने पहले बता दिया था कि ये सोलह दिसंबर को होगा।
ओके।
नॉर्मल थी, मैं एग्जाम भी देने गई थी, तो उसी दिन ही हुआ था वो। मतलब एग्जाम दे के आई थी मैं, डेढ़ बजे दो बजे मेरा बेटा हो गया था। मतलब बहुत सारे इंसिडेंट्स ऐसे ना, मतलब कभी कभी होता है बहुत साल में।
Okay, wonderful. तो बहुत अच्छी बात है। एक मिनट रेखा जी, हाँ मैं आपको आपके पास आती हूँ। सो बहुत अच्छी बात है, जैसे कि विजय लक्ष्मी जी ने बताया, और सॉरी आपका नाम मुझे मिला नहीं, आपने क्या, आपका नाम क्या है?
अनुधा मैम, अनुधा।
अनुधा, ओके। सो अनुधा ने जैसा बोला और उससे पहले ऑफ कोर्स हमने सुना। सो जैसे ये अलग अलग एज की बात हो रही है, सो अभी विजय लक्ष्मी और अनुधा जो बात कर रहे हैं वो आज की बात कर रहे हैं, है ना? जब आप में भी थोड़े साल पहले, जब you were maybe in a position जहाँ पे आप uh, अपनी बात को व्यक्त कर सकते थे, बोल सकते थे, right? Where as there are, जैसे पहली वाली uh, जिन जिन्होंने बताया था, सॉरी आपका नाम क्या था पहले जिन्होंने सबसे पहले बताया था?
Ma'am Shailaja.
Shailaja, right. So Shailaja ji ने बात की थी जबकि वो बचपन की बात कर रही है, राइट? करेक्ट?
जी मैम, बचपन के।
हाँ, right. So what I want to say is कि देखिए, जैसे कि आप बचपन में तो ऑफ कोर्स ये बात बोलोगे, जैसे उन्होंने कहा कि आप अपनी एज से बहुत ज्यादा पहले बोलने की कोशिश कर रहे हो। सो, अगर हम देखें तो मेजॉरिटी ऑफ द पीपल जो इंट्यूटिवली काफी स्ट्रांग होते हैं वो बचपन में ही इस प्रकार की चीजों को दिखाने लगते हैं या दर्शाने लगते हैं, लेकिन आसपास के लोग इसको एनकरेज नहीं करते, राइट? जबकि हम इंट्यूशन को एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट मानते हैं जीवन का, राइट? हम मानते हैं कि इंट्यूशन ऐसी चीज है जो कि हमारे जीवन को बेहतर बना सकती है, जो कि हमें एडवांस होने में जीवन में हमें वो एक काबिलियत, एक चीज पहुँचा सकती है जो कि हमारे, it can be a feather in our cap, है ना, जो कि हमें जीवन में एक अ, बेहतर जीवन जीने में मदद कर सकता है। लेकिन उसके बावजूद क्योंकि हम नहीं चाहते कि कोई जना इस चीज को ऐसा सोचे कि ये जना कोई अजीब सी बात कर रहा है, different from the normal age of the person, तो ऐसी चीजों को कहीं ना कहीं एक्सेप्ट नहीं किया जाता या उसको आ, आ, उभरने नहीं दिया जाता, उनको हाइड किया जाता है। सो ये कोई ऐसा नहीं कि भारत में ही ऐसा होता है, वर्ल्ड वाइड सारी दुनिया में, पूरी पूरे विश्व भर में इसी प्रकार का प्रचलन है, इसी प्रकार की चीजें हैं, जहाँ पर हर तरह की फैमिली में, specially even in the families जहाँ पे आप साइकिक रीडर्स हैं आपकी फैमिली में, यहाँ तक कि आपकी फैमिली बिलोंग करती है मे बी टू शमानिज्म और some kind of those kind of places things जो लीनेज में है आपके, उसके बावजूद कहीं ना कहीं आपको वो उस चीज के अंदर आसानी से यस नहीं दिया जाता है। ओके, ठीक है। सो एनीवे रेखा जी, हाँ सॉरी, आप बोलिए, आप क्या बोलना चाहते हैं? हाँ रेखा राठौर जी बोलिए।
हाँ जी मैम, मेरे साथ में मैम बचपन से लेकर इवन अभी तक भी ये सारे इंसिडेंट होते हैं कि मुझे पहले से इंस्टीट्यूशन आ जाता है कि हाँ ये चीज होने वाली है।
हम्म।
और जैसे बचपन में था मैम, मैं जब भी बोलती थी तो लोगों को कभी कभी तो यकीन मान लेते थे, लेकिन कभी कभी क्या होता था कि मैम एक शब्द होता है ना कि इसकी जबान काली है, इसने बोला तो वही हो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस तरीके से मैम लोगों की मंत्रणाएँ रहती थी जो मम्मी मेरे को बताती है, तो मेरी मम्मी इस चीजों को समझती थी, तो वो हमेशा कहती थी कि कभी भी लाइफ में तुम्हें अगर कोई चीज पहले से इंस्टीट्यूट होता है तो तुम है ना कभी किसी को बोलोगे नहीं, क्योंकि ये पावर तुम्हें शायद गॉड गिफ्टेड हो, लेकिन लोग उसका गलत मतलब निकालेंगे, तुम्हें है ना गलत तरीके से देखेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
इसीलिए जो भी तुम्हें विजुअलाइजेशन होता है या कोई चीज इंस्टीट्यूट होती है, आपको कोई भी चीज दिखाई देती है तो कभी है ना अपने तक सीमित रखो या मुझे बताओ, अदरवाइज थर्ड पर्सन को कभी मत बताना, क्योंकि वो आपको गलत तरीके से देखना स्टार्ट कर देगा।
ओके, ओके, ठीक।
और ये मैम, हाँ ये इंसिडेंट होता था ma'am.
Right, fair enough. Right, so जो आप लोग सब कह रहे हैं, सो उसका मतलब एक दो चीजें क्या समझ समझ में आई हैं कि एक, आप नहीं चाहते कि कोई और उस चीज को जाने, नॉट बिकॉज कि अ, एक तो उनको ऐसा लगेगा कि आप अजूबे हो, दूसरी चीज अगर उनको पता चलेगा तो शायद वो आप पे नजर लगा दे, तीसरी चीज हो सकता है आप कोई चीज बोल रहे हो इसकी वजह से ऐसी चीज हो जाए, राइट, करेक्ट। जैसे कई लोग बोलते हैं ना, पहले होता था कि इसकी काली जुबान है, या इसकी ऐसी जुबान में काला तिल है, या ऐसा है क्योंकि ये जब भी कुछ बोलती है तो वो हकीकत हो जाती है, राइट। सो इसका मतलब कि कहीं ना कहीं हम ये सोच रहे हैं कि क्योंकि हमने ये चीज सोची है इसके लिए वो चीज हो रही है। So it's not like that कि हम सोच रहे हैं इसलिए वो चीज हो रही है, वो तो चीज होने वाली है, वो चीज को सिर्फ हम देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, उसको एहसास कर पा रहे हैं before that thing happens.
राइट, करेक्ट। सो ये इसको हम हंच भी बोलते हैं, इसको गट फीलिंग भी बोलते हैं, इसको इनर गाइडेंस भी बोलते हैं, राइट। सो ये हमको ट्रस्ट करना जरूरी है। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपका कोई सुनने वाला नहीं है, या भले ही कोई नहीं तभी सुनता था और इसकी वजह से आपने उसको दबा के रख दिया, तो आज समय है जब आप उस चीज को बाहर निकालिए, उस चीज को औरों को दिखाइए और उस चीज को यूटिलाइज करिए जिससे कि जीवन में आप उसको बेहतर, अ, तरीके से उसका इस्तेमाल कर सकें, राइट। बिकॉज टुडे आप ऐसे फील्ड में हैं जहां पर कि इसकी वैल्यू है, जहां पे इसकी एक वर्थ है, जहां इसकी एक इम्पोर्टेंस है, राइट, करेक्ट। अ, निर्मला जी, आप कुछ कहना चाहते हैं?
Ma'am? Hello, ma'am. Uh, good morning.
hmm.
Uh, ma'am, I wanted to ask you, so, uh, I sometimes, no, if I want something, it just comes and stands before me.
हम्म। हाँ।
Like most of the times, yes, uh, I mean, when I'm in peaceful mo- mode of mind or, uh, like that, no, it, it happens. But I mean, what is it called? Is it like this psychic ability or is it like manifestation? Suppose if I want to join a yoga class, uh, near my area and I'm not finding one, immediately someone comes and tells me, like without even asking them, they tell about that yoga class or, uh, you know, something like, uh, the share which I bought, I buy it with an intuition of going up, even if everyone is saying it will go down, but immediately in short term, I'll get a profit.
hmm.
I mean, why does it happen? Is it like manifestation which is happening?
No, it can be manifestation, it can be telepathy, it can be, uh, uh, psychic ability also. So it is like अगर आप ये किसी पर्सन तक कोई ओपिनियन, uh, इंफॉर्मेशन पहुंचाना चाहते हैं, आप यूनिवर्स से कम्युनिकेट कर रहे हैं, through the universe you are making वो जने को आपके सामने आना, right?
Mm, but then I'm not communicating.
So that means that somewhere you are more open with the, uh, universe and the universe listens to you.
Uh, but then I'm not communicating with the universe. I mean, I pray and all, but...
Yeah, yes, but that is what आप सोच रहे हो ना, you are not communicating with the universe.
Mm-hmm.
See, in all the time, जब भी हम कुछ बोलते हैं, कुछ कह रहे हैं, वो वर्ड्स अपने आप यूनिवर्स में फिल हो रहा है,
मैम,
Achha.
वो अपने आप उसकी वाइब्रेशन यूनिवर्स में जा रही है, राइट, करेक्ट?
मैम एक बार मैं बोलूं? मैम,
Okay.
या यस, हु इज इट?
हाँ, ये एक्चुअली दिस इज विजय लक्ष्मी। एक्चुअली मैं इसी बात पे बोलना चाह रही हूँ। अगर ना जिसका, अ, जिसकी लेफ्ट नोस्ट्रिल अगर ज्यादा एक्टिव होता है, ठीक है, तो ये, अ, जब भी हम कुछ भी सोचते हैं ना, ऑटोमेटिक चीजें हमारे सामने आ जाता है।
हाँ।
तो मैं, मैं ये करूंगी, अगर वो हाथ यहाँ पे देंगे, अगर उनका लेफ्ट नोस्ट्रिल से ज्यादा, अ, मतलब एयर निकल रहा है, तो इसीलिए ये हो रहा है।
हाँ।
Correct, right, correct.
Oh, okay.
So वो बेसिकली आप वो कह रहे हो कि बेसिकली आपका left nostril connected to your right side है ऑफ योर ब्रेन, और वो right hemisphere connects to your creative world, और जो इसीलिए जो भी आप चीज सोच रहे हो, विचार भी कर रहे हो, उसकी imagination power, through the imagination power वो यूनिवर्स में जा रही है and it is manifesting. Correct, very good. Okay, so अब जो है बेसिकली आप ये कोर्स ज्वाइन करें या ना करें, आप लोग को क्या करना है, जब आप इंट्यूटिव हो तो अपने इंट्यूशन को ऑफ कोर्स बताइए, उस पर ट्रस्ट करिए। उसके अलावा आपके पास अगर कोई किताब है, आप कोई जर्नल मेंटेन कर सकते हैं जिसमें कि आप अपने बारे में, अपनी इंसाइट्स के बारे में, आपको जो भी दिखाई देता है, ड्रीम्स है, चाहे कोई भी पैटर्न्स है, जब आप उनको लिखेंगे तो धीरे-धीरे आपको समझ में आएगा कि वह जो भी आपको दिख रहा है, जो भी आपके सामने आ रहा है, वो आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा है, वो आपको क्या डायरेक्शन देने की कोशिश कर रहा है। सो ये है जहां के आप अपने सिग्नल्स, अपनी बॉडी, अपने यूनिवर्स के साथ, लोगों के साथ कनेक्ट हो रहे हो। प्रॉब्लम क्या है, आज हम ज्यादातर लोग डिस्कनेक्टेड हैं। हम ना अपनी बॉडी को सुनते हैं, ना हम अपने आसपास की चीजों को सुनते हैं, ना हम किसी ईश्वर को सुनते हैं। मीन्स ईश्वर means I don't mean to say God specific, लेकिन हम कोई भी यूनिवर्स या नेचर या कोई भी ऐसी एनर्जीज जो हैं हमारे आसपास, उन सबको नहीं सुनते हैं, क्योंकि हमारा ध्यान किसमें है? मोबाइल में है, लैपटॉप में है, कंप्यूटर में है, आर्टिफिशियल गैजेट्स में है, आर्टिफिशियल चीजों में है, राइट? सो हम कहीं ना कहीं जो सिग्नल्स, जो वाइब्रेशंस, जो चीजें हम नेचुरल सराउंडिंग से सुन सकते हैं, समझ सकते हैं, उन तरफ हमारे कानों को हमने कहीं ना कहीं बंद कर दिया है, कहीं ना कहीं हमारी आंखों को उन तरफ देखना बंद कर दिया है, राइट? क्योंकि हमें लगता है कि वो सब में क्या मजा है, हमको क्या मिलेगा वहां देख के। इससे बेटर है कि हम टीवी पे देखें कोई पिक्चर, इससे बेटर है कि हम लैपटॉप के ऊपर कुछ करें, इससे बेटर है कि हम कंप्यूटर से कम्युनिकेट करें। क्या आप अपनी बॉडी के साथ कभी कम्युनिकेट करना चाहोगे? डू यू थिंक आप में से कोई पसंद करता है कि मैं अपने आप बैठूं शांति से, आंखों को बंद करके, और फिर अपने अंदर आत्मा से, अपने ऑर्गन से, अपने लिवर से, अपने हार्ट से, अपने लंग्स से कम्युनिकेट करूं?
अनलेस कि हमको बीमारी हो ना, अनलेस हमको कोई तकलीफ हो, हम अनलेस हमको किसी ने बोला हो कि भाई मेडिटेशन करनी है, चलो अभी सब बैठ जाओ, अपने लंग्स पे ध्यान दो, अपने किडनी पे ध्यान दो, राइट, तो हम करेंगे।
हाँ जी मैम।
नहीं तो आप में से कितने लोग हैं जो हर रोज बैठते हैं? How many of you?
ma'am Ma'am अ, मैं नम, गुड मॉर्निंग मैम, मैं दिनेश बोल रहा हूँ।
हाँ। हम्म। हम्म।
मैम मैं बैठता हूँ अपने साथ ना, और जब आपने बताया अभी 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 चला कि जो आप बोलते हैं वो वाइब्रेशन जाते हैं और वो हो जाता है।
ओके।
मैम ऐसा मेरे साथ बहुत बार होता है। जैसे मैंने अपनी वाइफ को बोला, हम दोनों बैठे हुए हैं कि मैंने मैंने सोचा अब ये कहेगी, मतलब मैं दो तीन दिन पहले का ही वो बता रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
मैंने उस मैंने अपने मन में सो, हम दोनों बैठे थे, मैंने अपने मन में सोचा कि ये बोलेगी सौ रुपये देगा, आ, मतलब मेरे को कुछ पैसे देगा।
हम्म। हम्म।
तो वो बोली कि <laughs> एक मिनट बाद मैं आपको ना पचास रुपए दे रही हूँ, ये हो जाएगा। तो मतलब ए- और एक्चुअली ऐसा हो गया। और थोड़े दिन पहले ये हुआ कि मैंने बोला कि अब ये बेलन कहेगी, तो एग्जैक्टली उसने कहा ये बेलन रख दो।
ओके। अच्छा। ओह, बिल्कुल।
हाँ।
हम्म, बहुत अच्छी बात।
तो मैं, हाँ जी, तो मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये कोर्स क्या, मतलब ये कोर्स किस बारे में है?
हाँ, तो ये कोर्स में आप पढ़ाएँगे,
<laughs> नहीं
ठीक है ना? <laughs> क्योंकि जितने जितने लोगों ने बोला है कि उनको सब कैपेबिलिटीज आती हैं, वो सब सुनाने वाले हैं और मैं बैठ के सुनने वाली हूँ।
नहीं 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 मैं नहीं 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 नहीं
हम्म, अरे नहीं नहीं, इसमें क्यों क्यों डरने का? See this is what I am saying कि आप कहीं ना कहीं अपनी कैपेबिलिटीज को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। सो जो भी आप अभी बता रहे हो, जो आप चीजें बता रहे हो, राइट, वो आपके अंदर है, राइट।
जी राइट।
अब उसको सही प्रकार से यूटिलाइज करना is the thing of this course.
हाँ जी।
ये कोर्स आपको क्या दिखाएगा, वो चीज दर्शाएगा, वो समझाएगा। जैसे कि अगर आप में कोई प्र, प्रकार की चीज है, राइट, क्वालिटी है, क्वालिटी होना तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हर एक क्वालिटी को भी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन देनी पड़ती है हमें, राइट।
राइट। जी जी जी। राइट।
उसको एक पर्टिकुलर दिशा दिखानी पड़ती है जिससे कि वो क्वालिटी का सही सदुपयोग सदुपयोग हो सके, राइट, करेक्ट।
जी राइट राइट।
तो ये कोर्स वही चीज आपके लिए कराएगा। तो ये बहुत अच्छी बात है अगर मुझे ऐसे अ, नायाब चीजें मिल रही हैं जिनके पास ऑलरेडी ये चीजें उभर के आई हुई हैं, तो उतना कार्य मुझे कम करना पड़ेगा, है ना?
ठीक। जी अ, मैम एक, हाँ जी राइट राइट।
<laughs> करेक्ट। हाँ। हाँ। हाँ।
एक क्वेश्चन और है मैम।
हाँ।
मैं ना मतलब एक क्लास में जाता हूँ और ना मुझे ना विश्वास तब हुआ, जैसे मैं उनके सामने गया और उन्होंने बोला <laughs> मतलब मेरे अंदर से ये आया कि मैं अपना गुस्सा खाता हूँ, अपना गुस्सा खाता हूँ।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
और एग्जैक्टली तो जैसे मैं उनके सामने गया ना, उन्होंने बोला कि आप अपना गुस्सा खाते हैं, तो मैम मैं ना एकदम अचंभित हो गया
हम्म। हम्म। करेक्ट।
कि ऐसा कैसे हो सकता है।
हम्म।
और दूसरा, दूसरा मतलब दूसरी जगह गए, मतलब एक बार और हुआ ऐसा, मतलब वहां पे जेंट्स का अलाउड थे और वो लेडीज लेडीज थी।
हम्म।
तो हेलो,
हम्म। हाँ जी, मैं सुन रही, बोलिए।
तो तो हाँ जी, तो उन्होंने बोला कि ये लेडीज की क्लास है। तो एग्जैक्टली एग्ज़ैक्टली, जैसे मैंने सोचा था कि वो जाते ही मैम बोलेंगी कि ये जेंट्स अलाउड नहीं है और ये लेडीज का, लेडीज की क्लास है।
ओके। हम्म।
और एग्जैक्टली जैसे ही मैं वहां पहुंचा तो उन्होंने उन्होंने बोला कि दिनेश ये तो जेंट्स अलाउड नहीं है, हैं तो ये लेडीज की क्लास है।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैम एग्जैक्टली, तो मैंने उनसे पूछा कि मैम ये कैसे पॉसिबिलिटी होगा, कैसे पॉसिबल होगा, मैं ये सीखना चाहता हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
तो उन्होंने बोला <laughs> कि इसके लिए ना इनर वॉश कर, मतलब इनर वॉश करना पड़ेगा।
Inner wash. ओके।
हाँ जी, हाँ जी।
अच्छा, वेरी गुड। सो देखिए, अभी मैंने तो आपको बोला कि आपको क्लास लेनी पड़ेगी, लेकिन ये तो आपने सोचा नहीं था,
हाँ
राइट?
राइट।
फिर तो मैं तो उसमें मतलब मैंने तो आपका इनर वॉश किया नहीं,
हाँ,
है ना?
अच्छा जी
नहीं नहीं, मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रही हूँ।
जी।
देखिए ये अ, किसी का भी मन को पढ़ना, किसी के विचारों को पढ़ना, किसी के बॉडी लैंग्वेज को समझना, किसी की भी चीज़ों को एग्जैक्टली रिसीव कर लेने का, yes you can do it telepathically,
हाँ जी। ji ji
right? आप किसी ये सब चीजें आप कर सकते हो, समझ सकते हो। Okay.
Ji yes
So it is not something के बहुत ही कुछ अजीब अजूबा चीज है, लेकिन ऑफ कोर्स इट जो भी अगर वो है तो इट इज नॉट समथिंग कि वो एक नॉर्मल ऑर्डिनरी चीज है, राइट? लेकिन फिर भी एक कुत्ता भी जब आप घर में घुसते हो, वो अगर आपकी आंखों की तरफ देखता है और वो पढ़ पाता है कि आप गुस्सा हो कि खुश हो, क्या वो समझ पाता है कि नहीं समझ पाता है?
जी मैम।
कोई भी जानवर, तो जानवर को तो ये सिखाया नहीं गया ना, उसका इनर वॉश नहीं किया गया, राइट?
हाँ जी, हाँ जी मैम।
फिर भी वो जानवर समझ पा रहा है कि आज मेरा मास्टर मुझसे नाराज है, या वो समझ पा रहा है कि मेरा मास्टर मुझे बाहर लेके जाएगा कि नहीं लेके जाएगा आज, कि वो थका हुआ है, राइट?
राइट। जी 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 मैम।
करेक्ट। यही नहीं, चाहे आप किसी भी जानवर को देख लो, चाहे वो गाय है, क्या गाय समझ नहीं सकती कि उसको कोई मारने को लेके जा रहा है?
राइट राइट।
जी मैम।
हम्म, समझ में आता है ना? Right? So it is not something कि हम भले ही उसको ऐसा दिखाएँ कि ये बहुत ही बड़ी चीज है या एक बहुत ही ऐसी अयाब सी चीज है जो कि हर किसी में नहीं हो सकती और इसके लिए बहुत ज्यादा हमें आ, ध्यान और उपासना और ये सब करने की जरूरत है।
हाँ जी, हाँ जी, राइट।
ऑफ कोर्स ध्यान उपासना आपको मदद करता है बिकॉज कहीं ना कहीं हम अ, एक प्रकार से भटके हुए हैं। That is what I was trying to say कि इट्स नॉट कि हमारे अंदर ये कैपेबिलिटीज नहीं है, लेकिन क्योंकि हमारा ध्यान इतनी सारी अलग-अलग जगहों पर है, इसके कारण हम वो चीजों को महसूस या समझ नहीं पाते या वो सिग्नल्स को रिसीव नहीं करते।
मैं मैं थोड़ा सा मैं थोड़ा सा कुछ बोलूँ मैम?
हाँ जरूर बोलिए ना, इट्स अ ओपन क्लास, आप लोग प्लीज बोलिए।
एक्चुअली एक्चुअली मैं थोड़ा सा बोलना चाहता हूँ कि जितने यहाँ पे जेंट्स लोग हैं ना मैम, उनका नाम दिनेश जी लिख ले और सबको बेलन वाला सब बताते तो सबको भला हो जाएगा।
हम्म। हाँ, क्या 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 सॉरी?
वो बेलन में बेलन का जो ऐसे रखने का मैडम को जो बोले थे ना उनके वाइफ को, ऐसा कर दो यहाँ पे जितने भी जेंट्स लोग हैं उनका नाम लिख करके सबको डेली प्रैक्टिस करते तो बड़ा बढ़िया होगा, सब लोग कम से कम बच जाएँगे।
हाँ सही बोला आपने। दिनेश जी, इसके बाद आप क्लास लीजिए सब जेंट्स का, लेडीज को नहीं है।
हाँ जी।
<laughs> हम लोग फ्री हैं।
हाँ जी। <laughs> क्या बोल रहे हैं मैम?
नहीं, आप इन- इसके लिए प्रमोद जी को कांटेक्ट करिए, प्रमोद जी आपको बताएँगे। ओके, सो अभी हम लोग आगे चलते हैं, क्योंकि नहीं तो क्या होगा कि जो लेडीज हैं वो सोचेंगी कि हमारा तो कुछ हो नहीं रहा है, यहाँ जेंट्स की ही बातें चल रही हैं। <laughs> हाँ, राइट।
जी मैम।
सो एनीवे, आप अच्छी बात है, आप इसका रिकॉर्ड मेंटेन करना शुरू कीजिए। कौन कौन जना आपको क्या क्या चीजें बता पाता है, कौन कौन जना आपको क्या क्या पहले ही बता देता है आपके बोलने से पहले, अ, वो चीज को व्यक्त करने से पहले। सो हमको भी ऐसे सदगुरुओं से मिलवाइए और हम भी उनके उनसे सीखें और थोड़ा बहुत ज्ञान प्रदान करें। राइट?
बिल्कुल मैम।
हाँ, सो ये वर्ल्ड ही ज्ञान प्रदान का है and we should, it is something जो कि हमको शाइन करना है।
राइट।
सो uh, जितना भी हम देंगे, जितना भी हम इस चीज को स्वीकारेंगे, चाहे वह हमारे अंदर है चाहे वह किसी और के अंदर है, uh, वो उतनी ही उभर के तराश के बाहर आएगी। ओके, सो ये एक चीज है जिसको आज हमको समझ लेना है कि चाहे बचपन में हमें मना किया गया हो, चाहे किसी भी उम्र में हमें कहा गया हो कि ये चीज को हमें दूसरों को नहीं बताना है या दिखाना है, पर आज हम इसके लिए तैयार हैं कि हम इसे दिखा पाएँ और लोग इसको देख के कहें वाह वाह।
ओके।
राइट, करेक्ट। हाँ, सो, uh, हमको हमारे सेंसेस को डेवलप करना है और वो, uh, आप अपने आप भी कर सकते हैं, बट इन दिस क्लास In this course different तरह की एक्टिविटीज होंगी जो कि इस चीज़ को आपको uh, बेहतर करने में मदद करेंगी, राइट? Uh, आप uh, अपने आप को नेचर के साथ जितना टाइम स्पेंड करेंगे उतना बेहतरीन आपकी एनर्जीज होंगी, राइट? सो उतनी ही आपकी सेंसिटिविटी भी बढ़ेगी। जो जैसे मैंने बोला कि चाहे वह जानवर है, चाहे वह वृक्ष है, चाहे वह कोई भी चीज़ है, ये सारी चीज़ें इंट्यूटिवली बहुत स्ट्रांग अपने आप होती है। सृष्टि अपने आप ही इतनी इंट्यूटिवली स्ट्रांग है। सो ये इंट्यूशन तो हमको आ, मिला है विरासत में, लेकिन कहीं ना कहीं हमने उसको खो दिया है या हम उसका उपयोग सही प्रकार से नहीं कर पा रहे, राइट? सो इसके लिए ऑब्वियसली हमको गाइडेंस लेनी पड़ती है, क्योंकि जब हम इस चीज़ को नहीं समझ पाते हैं तो हमें चाहिए जो लोग हमें दिशा दिखा सके, और इसीलिए ऐसे मेंटर्स, साइकिक्स या maybe teachers like me who can come forward, जो आपको मदद कर सकते हैं in terms of helping you in supporting आपका साइकिक डेवलपमेंट जर्नी, राइट? लेकिन उसके लिए ऑब्वियसली आपको अपना दिमाग, अपना हृदय सब खोल के रखना होगा, एंड ऑफ कोर्स अपनी पॉकेट भी टू सम एक्सटेंट, है ना, तभी आप कोर्स में एनरोल कर पाएँगे, करेक्ट और नो? ओके, नाउ बिसाइड्स जो नॉर्मल क्लेयर्स की हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे क्लेयर्स जो है ऑफ कोर्स वो भी फ्रेंच वर्ड है, it is meaning of clear understanding. Okay, so यहाँ पे अलग-अलग तरह के क्लेयर्स आपको सिखाए जाएँगे, उनसे रिलेटेड एक्टिविटीज। ओके, ये क्लेयर्स आपको क्या मदद करेंगे? ये मदद करेंगे जिससे कि आप चीज़ों को सही प्रकार से देख पाए, समझ पाए, सुन पाए, टेस्ट कर पाए, महसूस कर पाए, स्मेल कर पाए। ऑफ कोर्स इसमें से कौन सी चीज़ आपको कहाँ बेहतर रहेगी, कहाँ मदद करेगी, वो भी आप समझेंगे। अब इसमें से दो क्लेयर्स जो हम बहुत कॉमनली यूज करते हैं, जो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट होते हैं, वो है clairvoyance and clairaudience. Okay, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं हम देखने और सुनने, ये दो क्षमता को हम सबसे महत्वपूर्ण मानते हैं, राइट? बिकॉज अगर आप देखें तो ये दो सेंसेस को आप सबसे ज्यादा यूज करते हो अपने पूरे दिन में, है ना? सबसे ज्यादा आप किस चीज को यूज करते हो? अपनी आँखों को ना, कि नहीं? कौन बोलता है कि मैं अपनी आँखों को यूज नहीं करता हूँ? आप में से ज्यादातर लोग जो होंगे वो ज्यादातर आप लोग सब जो हैं अपनी आँखों को यूज करते होंगे। चाहे आप मेडिटेशन भी बंद आँखों से करते हैं तो भी आप वहां पे विजुअलाइजेशन करने की कोशिश करते हैं, राइट? सो स्पिरिचुअल रिल्म में भी हमारे ये जो दो आ, सबसे पावरफुल Psychic Abilities होती हैं और यही हमको इंफॉर्मेशन लाने में मदद करती है, चाहे किसी प्रकार की भी इंफॉर्मेशन हमें चाहिए हो, राइट? और जैसे कि आपने बात की थी दिनेश जी ने, दैट इज कॉल्ड जहां पे आप माइंड टू माइंड कम्युनिकेट करते हो, वहाँ पे आप सेंसेस को यूज नहीं कर रहे हो। इसलिए आपने कहा कि उसने ना देखा ना उसने सुना, उस आपने ना वो चीज को व्यक्त किया, लेकिन फिर भी दूसरे जने ने उसको पिकअप कर लिया, right? So that is telepathically that communication is going to that person. इसीलिए आप कितनी बार लोगों को बोलते हो कि हम आपको याद कर रहे थे, अरे मुझे एकदम से मैसेज मिल गया, मुझे सुनाई दे गया, तूने मुझे याद किया, तूने मेरे बारे में सोचा, तूने मेरे, और इसीलिए कभी-कभी ऐसे लोग, ऐसे चीजें हमारे सामने अपने आप आ जाती हैं। So you are not just communicating with people, you are communicating even with the universe, with the natural beings. आपको ऐसा लगता है कि आप कुछ नहीं कह रहे हो, आपको ऐसा लगता है कि आपने कुछ किसी से व्यक्त नहीं किया, लेकिन इवन अ विचार, एक सोच, एक वर्ड, एक कोई भी चीज, चाहे वह व्यक्त की गई हो चाहे इंटरनली सोची गई हो, तो भी वो एक कहीं ना कहीं एब्जॉर्ब हो रही है। ओके, सो, अ, अब जो है हम साइकिक एबिलिटीज या साइकिक रीडिंग का हमको क्या फायदा है, हम क्यों सीखेंगे सब? ठीक है, अभी थोड़े इस कम्युनिकेशन के लिए, थोड़ी चीजों के लिए तो समझना ठीक है कि अगर हम बेहतर कर लें उसको, लेकिन उसके अलावा हमको इसका क्या फायदा है? तो साइकिक रीडिंग का, साइकिक एबिलिटी का फायदा है कि आप साइकिक रीडिंग कर सकते हैं। और साइकिक रीडिंग क्या मतलब कि आप अपनी चीजों के बारे में समझ सकते हैं। अगर जीवन में आपके साथ कुछ ऐसा चल रहा है जहां पे आपको लगता है कि आपके चैलेंजेस हैं, आपको लाइफ में, अ, दुविधाएं आ रही हैं, आपको ऑब्स्टिकल्स आ रहे हैं, राइट, और आप उन ऑब्स्टिकल्स को कैसे फेस करें, कैसे उनसे बाहर निकलें, कैसे उनसे दूर करें, राइट। मोस्ट ऑफ अस आज की दुनिया में हमारे चैलेंजेस अपने हैं, राइट, करेक्ट। हम लोगों पे डिपेंड करते हैं कि वो हमें हमारे चैलेंजेस से बाहर निकालें, करेक्ट। पर अगर आपके अंदर वो साइकिक एबिलिटीज है तो आप खुद समझ सकते हैं कि आपको क्या करने की जरूरत है, क्या स्टेप्स उठाने की जरूरत है, कहाँ पर क्यों चीज अटकी हुई है, राइट। सो वो आप एक चीज कर सकते हैं। उसके अलावा आपके अंदर कभी-कभी हो सकता है बहुत से बवार, बहुत सारी इमोशनली इश्यूज हैं। सो एक है आपकी पर्सनल चैलेंजेस, एक है आप इमोशनली बहुत ड्रेन फील करते हैं, इमोशनली आप बहुत स्टक फील करते हैं, आप कई चीजों से उभर नहीं पाते हैं। कितने सारे ऐसे रिश्ते हैं जो कभी बिगड़ते हैं, कभी संवरते हैं, कभी इधर-उधर हो जाते हैं। हम उनसे आगे बढ़ना चाहते हैं, उनसे उभरना चाहते हैं। तो अगर आप साइकिक रीडिंग करें अपनी या दूसरों की भी, तो आप उसमें मदद कर सकते हैं लोगों को समझने में कि कहाँ पर क्यों किस चीज में वो अटके हुए हैं।
और उसका क्लोजर हेल्प कर सकते हैं, राइट, करेक्ट। उसी तरह से आप इंडिविजुअल को, अपने आप को भी या दूसरों को भी उनके बारे में जानने में, उनके सोल पर्पस, उनकी यूनिक स्ट्रेंथ्स, ये एक हुआ चैलेंज और एक हुआ आपकी क्या ताकत है, क्या आपके अंदर उपलब्धि है जो आपको मिली है अपने आप की, किस प्रकार से आप उस पर शार्पन होके आगे बढ़ सकते हैं, राइट। डिसीजंस हमें लेने होते हैं, कई बार हमें डिसीजंस लेने होते हैं, हम लोगों पे डिपेंड करते हैं, हम Psychic Abilities पे डिपेंड करते हैं, हम लोगों से भी रीडिंग मांगते हैं, राइट। चाहे आपको घर खरीदना है, गाड़ी खरीदनी है, चाहे आपको बाहर भी जाना है, कितनी चीजों के लिए आजकल लोग दूसरों से पूछते हैं, राइट, पूछते हैं ना। आप में से कई लोग होंगे, आप में से कई लोग होंगे जो टैरो कार्ड्स कार्ड्स खुद के भी निकालते हैं एवरी डे, अरे मुझे ये करना है, करूँ नहीं करूँ। इवन हो सकता है आप इस कोर्स के लिए करें, जस्ट देख लूँ क्या है, यस और नो, पेंडुलम से पूछ लो, <clears throat> राइट। सो इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने के लिए भी अगर आपकी Psychic एबिलिटी स्ट्रांग है तो नॉट जस्ट आपके लिए but even for your clients आप मदद कर सकते हैं, राइट। देन आप Spiritual ग्रोथ के लिए, स्पिरिचुअल अवेकनिंग के लिए, सोल कनेक्शन के लिए, सोल गाइडेंस के लिए, हर चीज में आप Psychic एबिलिटी को यूज कर सकते हैं for yourself and for others. Okay, so ये होगा where you give the most prominent thing is psychic reading, right. So common types of psychic reading कौन सी होती? जैसे कि आप टैरो कार्ड रीडिंग कर रहे हो, आप एस्ट्रोलॉजी कर रहे हो, आप Aura कर रहे हो, आप पामिस्ट्री कर रहे हो, आप मीडियमशिप कर रहे हो, न्यूमरोलॉजी कर रहे हो, रून्स कर रहे हो, crystal ball reading, channeling, Akashic reading, कितनी सारे तरह की रीडिंग्स हम करते हैं, कितने तरह के तौर तरीके हम अपनाते हैं, राइट। और इन सारे तौर तरीकों में आपका Psychic एबिलिटी स्ट्रांग होना जरूरी है। It's one of the basic requirement. जितना आप में Psychic एबिलिटी स्ट्रांग होगा उतना आपका एज होगा दूसरों के ऊपर जब आप ये रीडिंग्स करेंगे। सो, आप समझ सकते हैं कि Psychic Abilities को ध्यान देना, उन पर कार्य करना कितना इंपॉर्टेंट है। ओके, सो अब even in case of healing, ये तो हुआ जब आप रीडिंग कर रहे हो। जब आप हीलिंग भी कर रहे हो, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही बात की, आप रेकी लेवल कर रहे हो, रेकी चक्रा बैलेंसिंग कर रहे हो, Aura क्लीनिंग कर रहे हो, Aura रिपेयर कर रहे हो, उसमें भी अगर आप Psychic Abilities आपकी स्ट्रांग होंगी तो आप वो चीज़ों को बेहतर तरीके से कर सकते हैं, एनर्जी को उसी डायरेक्शन में भेज सकते हैं जहां पर आपको लगता है वहां पे जरूरत है उसकी, राइट। नॉट ओनली दैट, जब आप लोगों को बताते हो कि ये आपको दिखाई दे रहा है, ये आपको समझ में आ रहा है, तो आपकी अहमियत बढ़ती है।
आपकी इम्पोर्टेंस बढ़ती है, आपके जो क्षमता है उसकी जो कदर है वो भी लोगों के आंख में बढ़ जाती है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं ये महसूस कर पाते हैं कि आपके अंदर कुछ काबिलियत ऐसी है जो शायद सब में नहीं है, राइट? सो साइकिक्स आपको नॉट जस्ट ये लाइफ के चीज़ों में हैंडल करने में मदद करते हैं, इवन चाहे आपकी पास्ट लाइफ की चीज़ें हैं, चाहे वह आपके नेगेटिव एक्सपीरियंसेस हैं, चाहे वह आपके एनर्जेटिक एंसेस्टर्स जो भी रूट्स भी हैं, वहां तक भी आप पहुंचने में आप Psychic Abilities को यूज कर सकते हैं, राइट? और उसके अलावा आप अपने स्पिरिट गाइड्स, अपने एंजल्स, अपने हेल्पर्स जो इस दुनिया में हैं या दूसरी दुनिया से आपकी मदद के लिए आते हैं, आप उनसे उसके थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं, राइट? सो ये जो भी आपका सेल्फ है, पर्सनल ग्रोथ है, उसमें आपको Psychic Abilities को शार्पन होने से बहुत मदद मिलती है, right? So self discovery, spiritual path, सब कुछ आपका उतना बेटर होता है। और ऑफ कोर्स आप फॉर्चून टेलिंग तो कर ही सकते हैं, राइट? जहां पे आपसे कोई लोग प्रश्न पूछते हैं specially with respect to any major decision making, और आप उनको कैसे उस चीज में गाइडेंस कर सकते हो, राइट? सो इस प्रकार से आप हेल्थ, हार्मनी, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट, हर चीज के लिए Psychic एबिलिटी को यूज करते हो और उसका बहुत बड़ा योगदान होता है। ओके, सो अब हम आते हैं दूसरे एस्पेक्ट पर जो कि Cord cutting का एस्पेक्ट है, राइट? सो ये हमारा हुआ पहला एस्पेक्ट जो कि हम Psychic Abilities की बात कर रहे हैं। और जब दूसरा एस्पेक्ट हमारा है with respect to the cords, right? So अब कॉर्ड क्यों इसमें इंक्लूड किया गया है? हम Psychic एबिलिटी का भी सिर्फ कोर्स कर सकते थे, पर Cord cutting मैंने इसके अंदर स्पेशली डाला है, या in fact actually cord cutting मेरे पास पहले था और मैंने Psychic Abilities को उसके साथ ज्वाइन किया। उसका दो कारण है। एक तो कॉर्ड जो है, Cord cutting करना बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है, क्योंकि ज्यादातर आजकल के लोगों को आप महसूस करते हो कि हम इतने सारे रिश्ते बनाते हैं, इतने सारे एक्वेंटेंसेस बनाते हैं, पॉपुलेशन भी बढ़ गई है, लोगों का कांटेक्ट, लोगों एक दूसरे के स्पेस में घुसे ही रहते हैं, राइट? और कहीं ना कहीं हमारा जाना आना, मिलना जुलना, हर तरह से सोच विचार, हर चीज में हम लोगों से कनेक्टेड हैं, because the world is of connection. और जितने जितने ये कनेक्शंस हो रहे हैं उतना उतना हम महसूस कर रहे हैं कि हम एक दूसरे की एनर्जी को भी ड्रेन कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ भी जुड़े रह जा रहे हैं, इसके बावजूद कि हम मूव ऑन भी करते हैं फिर भी, right. So at the energetic level हम कहीं ना कहीं एक दूसरे से वो कांटेक्ट बनाए रहते हैं, वो स्तर बनाए रखते हैं, मेंटेन रखते हैं, in spite of the fact कि हम एक दूसरे से डिस्कनेक्ट हो गए। ऐसे बहुत सारे हमारे रिलेशनशिप्स हैं, राइट। हम कई बार बोलते हैं कि अरे वो मेरा एक्स है, वो मेरा, अ, अभी तो रिसेंट ये है, राइट। लेकिन फिर भी क्या हम एक्स से जुड़, जुड़े नहीं रहते? और इसी कारण है कि कहीं ना कहीं हम वो इमोशनल ड्रेन महसूस करते हैं। So there are lot of us जो फिजिकल ड्रेन महसूस करते हैं, इमोशनल ड्रेन महसूस करते हैं, मेंटल ड्रेन महसूस करते हैं, right. So all these relationships, चाहे वह स्मॉल हैं, बिग हैं, वन टाइम है, इवन एक वन सेकेंड की हैं, लेकिन वो एक वो कनेक्शन एस्टैब्लिश कर देती है, और वो कनेक्शन होता है in form of a cord, right. और उस कॉर्ड के द्वारा there is an energy exchange which happens between the two people. और इसके वजह से कहीं ना कहीं हम जब ये साइकिक फील्ड में है, स्पेशली हम हीलिंग फील्ड में हैं, हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपनी एनर्जीज को डिस्कनेक्ट करें ऐसे लोगों से, क्योंकि हम बहुत सारी बहुत तरीके की एनर्जीज के साथ डील करते हैं, right. And as a result of which, for after every kind of an activity, any kind of a healing work, मैं Cord cutting इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट समझती हूँ, जैसे कि Psychic Protection है, राइट। सो मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे हैं जो मीडियमशिप में हैं, और उनको मैं ये हर बार कराती हूँ कि आप जब भी किसी से कनेक्ट हो रहे हो, चाहे उसके Aura से, चाहे उसके चक्रा से, चाहे वह उसके किसी भी हीलिंग प्रोसेस के दौरान, आपको उससे अपने आप को डिस्कनेक्ट करना जरूरी है, राइट, करेक्ट। सो जरूरी नहीं है कि ये कॉर्ड्स हमेशा नेगेटिव ही होती है, they can be neutral, they can be positive also, right, because finally तो वो हमारी कनेक्शंस हैं। लेकिन they can be healthy, they can be unhealthy, but they may in इतना ज्यादा बड़ा वेब हो जाएगा तो उसके कारण कहीं ना कहीं वो झालर जो है वो हमारे अंदर बढ़ती जाएगी। सो वो बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाता है, और इसीलिए वो चीजों को काटना, छाटना, सही करना बहुत जरूरी है। जैसे कि आप प्रूनिंग करते हो, वीड्स को निकालते हो, जब भी आप गार्डन में कुछ काम करते हो, क्या आप ये नहीं करते हो कि गार्डन में अगर आप चाहते हो कि अच्छे फूल आए, चाहे गुलाब के हों या किसी भी के, बहुत जरूरी है वीडिंग, वीड्स निकालना, राइट, जो आसपास जंगली घास उगाती है।
सफाई करना, उस मिट्टी को ठीक रखना। उसी प्रकार से हमारा जीवन, हमारा शरीर भी एक मिट्टी है, उसके अंदर भी बहुत सारी ऐसी चीजें उगाती हैं, उगी रहती हैं, पड़ी रहती हैं, सड़ी भी रहती हैं, लेकिन फिर भी हम उन्हें निकाल नहीं पाते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं हम उस स्तर तक जाते ही नहीं। और अब जब आपके पास वो Psychic Abilities डेवलप हो जाएँगी तो आप इन चीजों को और आसानी से सही प्रकार से देख सकते हो, समझ सकते हो, राइट? सो इसके लिए ये दोनों को ज्वाइन करना जरूरी है, क्योंकि अगर आप सुपरफिशियली जस्ट Cord cutting कर रहे हो, that doesn't make a difference, even if may may make little bit of difference, लेकिन अगर आप उसको देख कर, समझ कर, स-, अ, अ, स-, अ, जिस रूप स्वरूप जिस तरह से वो दिखाई दे रही है, अगर वो आप करोगे तो उसका जो असर होगा वो ज्यादा बेहतर और सही होगा, right? So we can scan better अगर हम अपनी एबिलिटीज को बढ़ाएँ और उनके साथ ये Cord cutting का प्रोसेस करें, राइट? और ये Cord cutting हमें क्या किस चीज में मदद करेगा? वो हमारी स्ट्रेंथ बढ़ाएगा, हमारी फिजिकल हेल्थ बढ़ाएगा, मेंटल हेल्थ बढ़ाएगा, इमोशनल हेल्थ बढ़ाएगा, हमारे अंदर वो क्लैरिटी लाएगी, हमारी एनर्जी, वाइटैलिटी, इम्यूनिटी सब तरह से हमें बेहतर करेगा। So there will be no fatigue, no more numbness, and our intuitive power, physical awareness will improve. So what else you want? That's what हम सब उसके लिए ही तो कार्य कर रहे हैं और वही तो हम सब चाहते हैं कि हमें जीवन में वह सब हो सके जिससे कि हम अपना कार्य, अपना जीवन सब सही सफलतापूर्वक जी सके, right? So therefore this is the whole course about. Okay, so अब आप सब लोग रेडी हैं? Should we do some meditation work? Hmm, किसी को कुछ पूछना है आप पूछ सकते हैं पहले, and then we will go further with the meditation.
हाँ जी मैम, पूछना है।
हाँ पूछिए।
मैम जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ, Cord cutting आपने बताया कि कोई जैसे किसी पर्सन से कनेक्टेड रहता है, ज- जैसे कोई एक आध बार सोच में आए, उसके बारे में सोच रहा है कि उससे आप Cord cutting जैसे डिस्कनेक्ट कराएँगे,
हाँ। हम्म। हम्म। करेक्ट।
वो परमानेंट परमानेंट वो परमानेंटली डिस्कनेक्ट हो जाएगी, क्योंकि ना ऐसा होता है जब से कोई कारण आया, जैसे मैं दो आदमियों से नहीं बोलता और मुझे उनके पास जाना पड़ता है, तो बाद में अगर वही कोई कारण आता है तो मैं ये सोचता हूँ कि मतलब ऐसा है, तो वो आप परमानेंटली डिस्कनेक्ट कराएँगे या जब दोबारा भी कारण आए तो वो हो- सोचा मतलब सोचेगा नहीं, ऐसा ऐसा।
हम्म। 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 नहीं देखो, Cord cutting का जो प्रोसेस होता है ना, अब तीन तरह की कॉर्ड्स होती हैं। जो एक बेसिक कॉर्ड्स है, एक कॉर्ड्स होती हैं जो कि मीडियम टाइप की आप बोल सकते हो, और एक बोलते हो आप जो बहुत higher level cord cutting process होता है, राइट।
Right,
cord cuts, cords भी आपके अलग-अलग जगह पे अटैच्ड होती हैं, ऐसा नहीं है कि वो एक ही जगह पे अटैच्ड होती है, राइट। कुछ आपके Chakras के साथ अटैच्ड हो सकती हैं, कुछ आपके Aura के साथ हो सकती हैं, कुछ आपके पर्टिकुलर स्पेसिफिक ऑर्गन के साथ हो सकती हैं।
right, right,
कॉर्ड्स अलग-अलग तरह की चीजों की हो सकती हैं, चाहे वह आपके एंसेस्टर से हो सकती है, चाहे आपके प्रेजेंट लाइफ के लोगों के साथ हो सकती है, चाहे आपके पास्ट लाइफ के लोगों के साथ हो सकती है, चाहे वह स्पिरिट्स और एनर्जी, प्लेस, इवेंट्स के साथ हो सकती है, सिचुएशंस के साथ हो सकती है, राइट, करेक्ट।
right, right,
आप अलग-अलग तरह के कॉर्ड्स का मैकेनिज्म अलग-अलग तरीके का होता है, बहुत सारे प्रोसेसेस होते हैं, और कुछ कॉर्ड्स उनके हुक्स बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, उनको निकालने में उनके ऊपर एक ही टाइम काम करने से सब कुछ नहीं होता है, right.
right, right,
So it is a process, है ना। सो उसमें आपको रिपीटेटिवली कुछ चीजों पे कार्य करना पड़ता है, तब जाके उनको आप पूरी तरह से निकाल पाते हो।
yes,
I hope it is clear now. ठीक है। <clears throat> हाँ ठीक है,
thank you. ठीक।
Okay. <clears throat> Okay, uh, so we'll start with a meditation now. अभी ड्यूरिंग द मेडिटेशन मैं नहीं चाहूंगी कि कोई भी बोले, और, uh, जिससे कि फ्लो में डिस्टर्बेंस नहीं हो। Uh, और उसके अलावा, uh, आप सब लोग अपना ऑडियो को ऑफ रख सकते हैं, और इस दौरान अगर आप खुद अपने आप को इस एक्टिविटी में इन्वॉल्व रखेंगे उतना बेहतर है, instead of somebody disturbing you. Okay, ठीक है। सो, um, इसके लिए पहले आपको शांतिपूर्वक बैठना होगा, जहां पर भी आप हैं, जिस भी स्पेस में हैं, जिस कमरे में हैं, अ, शांतिपूर्वक बैठ जाइए और अपनी आंखों को बंद कर लीजिए, राइट। और इसके लिए जब आप अपनी आंखों को बंद कर लेंगे तो आप ध्यान देंगे अपने श्वास पे, राइट। सो जब आप अपने श्वास पे ध्यान दे रहे हैं, so just feel the breath, inhale in, तो श्वास लीजिए with a focused attention, deep inhalation, और उसके बाद आप श्वास छोड़िए, right. Again take in a deep breath और फिर श्वास को आराम से धीरे धीरे छोड़िए। Again third time, take in the deep breath और फिर श्वास को छोड़िए। ओके, आपकी आँखें बंद हैं, आपका ध्यान आपके श्वास पे है। आपके अंदर एक कोई ना कोई ऐसी प्रतिभा है, कोई ना कोई ऐसी साइकिक एबिलिटी है जो कि आप इस प्रोसेस के दौरान इस्तेमाल करेंगे। अगर आपको लगता है कि आप अपने साइकिक एबिलिटी जो कि आपकी थर्ड आई चक्रा पे कंसंट्रेट करना चाहेंगे, so just feel keeping your hand on your third eye chakra. Okay, और वहाँ पे ऐसे सर्कुलर फॉर्म में just move your finger, the index finger, और उसको मूव करते हुए आप ऐसा महसूस करिए कि जैसे कि आप उसका एक विंडो है वहाँ पे जिसे आप खोल रहे हैं। So you are tapping in the energy of your psychic ability जो कि आपकी थर्ड आई चक्रा के इधर है, राइट? और ऐसे हाथ को हिलाते हुए धीरे धीरे <clears throat> नाउ जस्ट थिंक अबाउट कुछ भी सम इवेंट और एनी इमोशन। अगर मैं आपको कहूँ कि आप बहुत खुश हैं, जब आप खुशी के बारे में सोचते हैं, when you think about the emotion called as joy, happiness, तो आपका अटेंशन कहाँ जाता है? आपके जो आई, थर्ड आई के बीच में जस्ट फील एज इफ वहाँ पे आप एक इमेज देख रहे हैं, वो इमेज है जो कि आपको वो सुकून पहुंचाती है। जब मैं आपसे बात कर रही हूँ with respect to a joy, so कोई भी ऐसी इमेज इमीडिएटली आपकी आँखों के सामने, भले ही आपकी आँखें बंद हैं, लेकिन आपकी साइकिक आँखों के सामने वो क्या इमेज आ रही है, which is the image of a joy. हो सकता है वो कोई जना हो, हो सकता है वो कोई पर्सन हो, कोई रिलेटिव हो, कोई आपका पेट हो, या कोई सीनरी, सिचुएशन, कोई भी ऐसी चीज जो कि आपको सबसे ज्यादा खुशी देती है, सबसे ज्यादा खुशी प्रदान करती है। इस समय पे जब आपने उसके बारे में सोचा तो आपके क्या चीज आपके सामने नजर आया? सो, जब आप देख रहे हैं, अगर शायद वो आपको कोई लोग दिखाई दिए या कोई चीज दिखाई दी या कोई आपका पेट या कोई सिचुएशन या इवेंट, आप जस्ट उसके ऊपर एक्सपैंड करने की कोशिश करिए। वो क्या चीज है, कौन लोग हैं, कौन सी सिचुएशन है लाइफ की, क्या ऐसी चीज है जो कि आपको वहाँ दिखाई दे रही है।
Just keep on seeing further उसके अंदर, जैसे कि आप उसको बहुत ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश कर रहे हैं। ऑब्वियसली वो ऐसी चीज है जिससे आपको बहुत प्यार, बहुत सुकून मिल रहा है, बहुत खुशी महसूस हो रही है, तो आप उसको ज्यादा से ज्यादा समझ के द्वारा देखना चाहेंगे, उसके बारे में ज्यादा से ज्यादा जानना चाहेंगे। सो लुक एट योर, आपका एक हृदय है और हृदय में वह प्रफुल्लितपन आप महसूस कर रहे हैं, वो फीलिंग को महसूस कर रहे हैं, और ये स्ट्रॉन्ग इमोशन है which is connected to this place, ये जगह, ये लोग या ये चीज। सो ये हो सकता है बहुत साल पहले हुई हो, हो सकता है ये इंसिडेंट आज हुआ हो, हो सकता है ये लोग जो दिख रहे हैं या जो चीज आपको महसूस हो रही है वो आज की है, हो सकता है वो बहुत पहले की है, कभी की भी हो सकती है। पर जब आप उसको महसूस कर रहे हो तो आप उसके साथ महसूस करने की कोशिश करिए, देखने की कोशिश करिए कि आप कैसे उस चीज से जुड़े हो। क्या आपके उस चीज या उस लोग या वो इंसिडेंट, सिचुएशन, प्लेस, पेट से क्या आप कैसे जुड़े हुए हैं? क्या आप दोनों के बीच में धागा है? किस प्रकार का धागा है वह? क्या वह कोई मोटा सा धागा है? क्या वो ऐसा है जैसे कि टेलीफोन की कॉर्ड होती है? किस रंग का है, किस स्वरूप का है, किस तरह का है? क्या आप उसको ध्यान से देख पा रहे हैं? वो जना शायद हो सकता है आपके जीवन में आज नहीं है, कभी था, हो सकता है वो इंसिडेंट भी कभी बहुत पहले कभी हुआ हो, लेकिन फिर भी आप उससे जुड़े हुए हैं। सो जब आप उससे जुड़े हुए हैं तो कुछ ना कुछ ऐसा है उस चीज को लेकर जो कि आपको दिखाई दे रहा है, राइट? और क्योंकि आप उसको देख पा रहे हैं, इसके लिए आप उस चीज तक पहुँच पा रहे हैं, उसको आज भी कनेक्ट कर पा रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आप उस चीज को महसूस कर पा रहे हैं, भले ही वो आज की चीज नहीं है। सो अब जब आप उस चीज को देख पा रहे हैं, वो रस्सी, वो कॉर्ड, वो जो डोरी है जो आपको उस चीज, उस लोग, उस जने से कलेक्ट, कनेक्ट करी हुई है, आपको वो कैसी नजर आ रही है? क्या आपको उससे सुकून महसूस हो रहा है? क्योंकि आपने स्टार्ट तो सुकून से ही किया, आपने स्टार्ट तो जॉय से ही किया।
So just feel how is the flow of the energy in that. Can you feel the current, undercurrent? क्या आप महसूस कर सकते हैं उस कॉर्ड का जो आपको और उसको, आप दोनों को जोड़े हुए हैं? And just feel the existence of that cord. और जब आप इस कॉर्ड की तरफ ध्यान दे रहे हैं, आपको अनगिनत बहुत सारी और कॉर्ड्स दिखाई दे रही हैं अपने अंदर, जो पता नहीं कितने कितने लोग, कितने कितनी चीजों से, कितनी कितनी जगहों से कनेक्टेड है, और आप उसको महसूस कर रहे हैं। और आप उसको महसूस कर रहे हैं। And just feel the energy of each and every cord. अभी हम इस पे कोई कार्य नहीं करने वाले, लेकिन ये सारी कॉर्ड्स जो हैं हमारे जीवन में कितनी सारी झालर है जो कि हमारे शरीर और दूसरे लोगों के बीच में है, दूसरी सिचुएशंस, दूसरे इवेंट्स, कितने सारी चीजों से ये कनेक्टेड है। सो आज just you are trying to look at all this, आप सिर्फ उनको देखने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है इनमें से बहुत सारी एक दूसरे से जुड़ी हुई हूँ, एक दूसरे से अटकी हुई हूँ, लेकिन आज आप सिर्फ उनको देख रहे हैं, सिर्फ महसूस कर रहे हैं। And now slowly slowly bring back your attention to that event जिससे आप स्टार्ट किया था, जिसके साथ आपने स्टार्ट किया था, that experience, that joyful experience जो आपके साथ हुआ था। और फिर धीरे धीरे bring your attention back to your third eye, अपने थर्ड आई एरिया में वापस अपना अटेंशन लेकर आइए। And thank all the intuitive power जिन्होंने आपकी मदद की आज इस इवेंट को, इस चीज को देखने में, महसूस करने में, सो that आप इस चीज के ऊपर बाद में कार्य कर सकते हैं, so that you will work on it soon. <clears throat> पर अभी के लिए आप इस चीज से बाहर आ रहे हैं। सो स्लोली स्लोली <clears throat> अपनी अटेंशन को आप अपने शरीर पे बाहर वापस लेकर आइए, अपने हाथों को हिलाइए, शोल्डर्स को हिलाइए, रोल करिए एंड स्लोली स्लोली अपने दोनों हाथों को एक साथ रब करके अपनी आँखों पर लगाकर you can open your eyes and be back to yourself.
और अब जब आप वापस खोल रहे हैं तो जस्ट फील कि आप जो भी इवेंट में गए थे, जो भी सिचुएशन में गए थे, आप उससे अपने आप को पूरी तरह से अभी डिस्कनेक्ट कर रहे हैं। सो जस्ट फील कि आप ऐसे जैसे कट कर रहे हैं। सो यू आर कटिंग, दोनों हाथों को ऐसे यूज करिए in front of your solar plexus area जो आपके पेट के सामने है, and just say cut cut cut. So you are disconnecting yourself. अगर आपका कुछ भी चीज हिस्सा वहाँ तक कनेक्ट रह गया, अब आप उससे बाहर निकल के अपने स्पेस में वापस आ रहे हैं in the present tense, because आप कौन सी स्पेस में गए, कौन सी जगह पे गए, आप हो सकता है कहीं और कनेक्ट हुए। अब इस प्रोसेस के दौरान आप अपने आप को वापस अपने स्पेस में लेकर आ रहे हैं। Okay, so I hope everybody is back. I don't know आप लोगों में से कितने लोगों को कुछ, अ, कैसा महसूस हुआ, क्या महसूस हुआ, कुछ शेयर करना चाहेगा कोई, कोई बोलना चाहेगा? हम्म, हाँ बोलिए मनाली जी।
कितने? दो। कितनी देर में? दस, पाँच दस मिनट तक। दस मिनट, दस दस मिनट,
हम्म, प्रमोद जी ऑडियो बंद। <clears throat>
दस मिनट।
हाँ मनाली बोलिए।
Yes, ma'am, it was a good experience today. Like, uh, I just felt little, um, like joyful and not joyful, like it's peaceful, calm. Uh, I kind of connected with my aquariums.
hmm.
Like, uh, I like aquascaping, like decorating my aquariums.
हम्म।
तो वहाँ की जो सीनरी होती है और वो फिश फिश से मैं बहुत कनेक्ट करती हूँ, तो वो मुझे अच्छा लगा।
ओके।
And then also I connected with my kid, two years of toddler.
hmm. हम्म।
तो वो जो मतलब वो एक अ, शांति सी एक फीलिंग है वो मुझे आई।
ओके।
और कॉर्ड्स आप जो बोल रहे थे कि विजुअलाइज करो, तो मुझे एक ही कॉर्ड दिखी with when with my aquarium, उसमें वो वाइट कलर की एक कॉर्ड है, तो वाइट कलर मुझे विजुअलाइज हुआ।
हम्म। ओके।
<laughs> बस this is just like the trial. I don't know whether I am hallucinating और not, but yes, like this is kind of my first feeling.
No, very good, very good. So see that's what, आप ऐसा मत सोचिए कि आप हेलुसिनेटिंग कर रहे हो या आप कोई चीज को ऐसे ही देख रहे हो या कुछ भी दिखाई दे रहा है। You should you should have a trust, है ना, करेक्ट? क्योंकि जैसे जैसे आप ट्रस्ट करोगे, जैसे जैसे आपको फीडबैक मिलेगा अपने आप पे ही, अपने आप से, <clears throat> वैसे वैसे आप बेहतर कर पाओगे, है ना, करेक्ट?
Right ma'am. Okay. And ma'am और एक चीज मैंने आपको मैसेज भी किया था पहले, पर्सनल मैसेज में, <laughs> लाइक एट टाइम्स ना मैं बहुत मतलब पहले से बहुत डरती थी थोड़ा बहुत, मुझे साउंड्स बहुत सुनाई देते थे।
हम्म। हम्म।
इवन कभी कभी ना मतलब जैसे I could not recognise कि वो विस्पर होती है कि या कुछ अ, जोर से साउंड होती थी, मैं नींद से भी उठ जाती थी। ठीक है।
हम्म। हम्म।
तो कभी कभी ऐसा होता था, सो आई यूज टू मतलब मैं आई यूज टू वंडर कि क्या हो रहा है, कि कहाँ से साउंड आ रहा है या कुछ कुछ तरीके से मुझे फील होता है कि सम साउंड।
हम्म। हम्म।
सो ये एक चीज होती थी मेरे साथ और अभी भी कभी कभी होती है, but now I am used to it.
hmm.
और अभी स्पेशली फिलहाल कुछ हो रहा है कि जैसे कभी प्रेयर्स में या कभी दूसरे time I maybe I am like concentrated और focused on my work, I am doing something like my work, daily work और वर्किंग ऑन my laptop और समथिंग।
hmm,
तो उसमें क्या होता है ना, कभी कभी आई फील लाइक टिंगलिंग्स जैसे, तो I am not sure whether that's positive और I I should do more cleansing.
हाँ।
तो वो क्या हो रहा है मेरे साथ, so I just wanted to make sure कि।
No, no, if you're listening the sound, अगर आपको साउंड सुनाई दे रही है तो अच्छी बात है। दैट मीन्स आपका क्लियरऑडियंस बेटर है। आप अ, उस पर्टिकुलर चीज पे फोकस करिए। एंड Tingling आप कह रहे हो, I don't know whether that's a tingling in your ear और you are saying about in your body.
Okay ma'am. Uh, ma'am, somewhere I feel mostly it is around my neck, okay, like the back side, like the side of the neck, okay. कभी कभी लाइक हैंड्स पे भी होते हैं, तो मे बी समटाइम्स, और कभी प्रेयर्स में होता है कि मेरे हेड के ऊपर। okay, so like कभी,
Okay, so this is when you are doing some activity, आप कुछ कर रहे होते तभी आपको होता है।
हाँ हाँ हाँ, मोस्टली यस, मोस्टली फिलहाल तो मुझे फील हो रहा है वैसे ही, लेकिन कभी ऐसा होता है कि मतलब अ, कै- कभी तो मैंने इतना सोचा नहीं है इस बारे में, लेकिन yes today like I feel yes कभी कभी मतलब, और कभी कभी ना मैं ऐसे शांत से बैठी हुई होती हूँ अपने रूम में, कभी काम कर रही होती हूँ, तो it is like sometime I feel कि some tingling happened for some time.
हम्म। Okay. Um, yeah, so it can be maybe, you know, sometimes you are more connected to the environment.
हाँ हाँ। Okay.
So as a result, you can sense certain things which are around you.
Hmm hmm.
And as um, that can be in form of the tinkling.
okay.
Okay, okay.
Presence of something.
जैसे मेरे लास्ट ईयर ना I have lost a few loved ones, okay, so it's is it related और?
हाँ, Yes, they are trying to contact you. So maybe they're <coughs> trying to send you message.
Okay, okay.
So your body is more, आपकी body is receptive towards their presence.
hmm. All right. Hmm.
Yeah. So आपने अगर mediumship join किया होता, so maybe in that you could have done that.
Okay, okay, okay.
Uh, but otherwise also आप, uh,
Ma'am, this is all like I'm I'm very new to this platform, okay, but I ye- really wish to, you know, improve my psychic abilities if like थोड़ा सा भी हो जाए, because um, मुझे अभी मैं स्टडीज कर रही हूँ ऑकल्ट साइंस में, तो एस्ट्रोलॉजी से लेकर और भी बहुत सारे हो रहे हैं, but I'm very new to this psychic uh, platform and I really wish to go ahead, proceed further. So आपसे म- मतलब हाँ हाँ, right,
Yes, you should go ahead because you have that, uh, connection. आपको already connection है, you already feel that.
okay, yes. Ma'am dreams मुझे काफी आते हैं, ड्रीम्स काफी तरीके के मुझे विजन्स आते हैं। And when I you know like कभी मैं बहुत और and I I really connect with my dad also, मतलब I lost him a few years back, yes, before my marriage.
Okay, wonderful. Hmm.
तो I did not, मतलब अभी तक मुझे ना वो जैसे रोना आता है ना, बहुत रो लिया, लाइक वैसे फील नहीं हुआ क्योंकि I feel कि ही इज ऑलवेज देयर, तो पहले से ही and I feel that connection.
Hmm. Hmm. Hmm.
तो और और मुझे ड्रीम्स में भी काफी सारे विजन्स होते हैं जब मैं बहुत अकेली होती हूँ या फिर कभी बहुत प्रॉब्लम्स में से घिरी होती हूँ। I really get that guidance through, you know, I get the angelic messages और the numbers and somehow you know I get that you know कुछ हो जाता है, मतलब आई आई मतलब कुछ पॉजिटिव सा मेरे साथ हो जाता है।
Hmm.
I am I am not sure.
Very good, wonderful.
Ma'am, आप थोड़ा मुझे ये सजेस्ट करो कि मुझे ये सब सारी चीजें <laughs> मैं बता रही हूँ, कभी भी मुझे ये सब शेयर करनी चाहिए इस, या I should keep it to myself?
Hmm. No, no, you can share it. Uh, uh, if you feel that the person you are sharing it is not the person who understands. See, because ये सब चीजों का understanding हर एक को नहीं होता है, right? Not everybody has that knowledge or they have that interest in certain things like that.
Ji ma'am.
Sometimes people may feel that they, this can be some related to mental issues, you know. But people who are from psychic field, जो mediumship करते हैं, जो, uh, energies के साथ deal करते हैं, they are people who easily understand. तो वो आपके इस particular चीज को महसूस कर सकते हैं and they can appreciate it as well as they can, uh, help you in moving forward. Okay, so her चीज में life में we should know whom we are talking to, because not everybody has their interest as similar as us, right?
Okay ma'am, okay. Right ma'am.
But it's good, very good, very wonderful. And especially when we lose our loved ones, I really liked आपने ये बात बोली कि in spite of the fact कि you have lost him, you have, don't feel it because you feel the presence of him, which is very good, very good, excellent.
Yes.
Thank you. And ma'am, मुझे मतलब मैं अभी फिलहाल रेकी का थोड़ा सा ही मेरा अट्यूनमेंट हो रहा है, I am working on my reactions also towards different situations कि मुझे रिएक्शन नहीं करना है, लेकिन वही मैं बहुत कंट्रोल <laughs> कर रही हूँ and very good changes happened. So this is the level 1 and मुझे अभी वहाँ से थोड़ा सा कट, cord cutting का मुझे सीखा है कि every night I should perform little cord cutting, लेकिन उसका प्रोसेस मुझे पता नहीं।
Yes.
तो मैं I am really looking forward to your sessions in the near future.
<clears throat>
तो मुझे चाहिए कि मैं सीखूं।
Yeah, wonderful. Yes, yes. So we are starting this course very soon now.
हाँ हाँ।
In fact, um, in this, uh, I think 8th October or something. So it's not very far off.
Okay okay.
Um, and, uh, maybe there is also a date decided. Um, I will just tell everybody. Um, एक minute. <clears throat> Okay. So, so it's, yeah, it's, it's starting on 8th October और Tuesday and Thursday को होएगा. Uh, okay, I will just talk about the timings. Uh, but then, uh, you can speak to the, uh, admin because, uh, as per them, uh, if they you don't pay in, uh, before some date, uh, क्योंकि they are talking about payment by today, otherwise they are going to increase the price.
Sure ma'am. Hmm.
That is what. Uh, so just
Okay okay हाँ हाँ। Okay then I have to check. <laughs> वो उसका तो मैं प्रिपेयर्ड नहीं थी, but yes I am really looking forward to your sessions ma'am.
yeah,
Thank you so much.
yeah, welcome. और किसी को कुछ बात करनी है, कुछ पूछना है?
जी मैम, नम्रता।
हाँ बोलिए ना। हम्म।
हाँ जी मैम, अ, जब आपने कहा कि हैप्पीनेस को विजुअलाइज करो,
हम्म।
तो मेरा ध्यान मेरे लव्ड वंस का की तरफ गया for their mental health.
Hmm.
So what does that mean? And जब उसमें when I was like concentrating on that, when you saying cords, तो मुझे कॉर्ड्स नहीं दिखी, पर मुझे सिर्फ बहुत ज्यादा एनलाइटेंड लाइट दिखी।
हम्म। नो, सो आपको विजुलाइज करने को बोला था जॉ, जॉय, राइट, करेक्ट है ना? हर एक को जॉय विजुलाइज करना था, करेक्ट?
जी जी हाँ जी।
और आपको क्या दिखाई दिया?
जी, mental health, health, health issues.
So instead of seeing the happiness, you went into sadness.
Mm, Somehow. Not even uh, like ki my happiness is related to their health issues. Is it like that?
Is it like कि आप बहुत ज़्यादा करंटली ऐसे विचारों में हैं जहाँ पे something is bothering you, something is really, मतलब आपको खुश रहने नहीं दे रही है because you are so much concentrating on these aspects, ऐसा है क्या?
Mm. Ji.
So that's what.
Um, I couldn't figure out anything which makes me happy.
Okay, so इसलिए आप जॉय को महसूस नहीं कर रहे हैं, you are only experiencing the sadness, right? Because somewhere आपको लगता है कि आपकी लाइफ में जॉय नहीं है, it's only sad.
Mm. Or I'm correlating it with the with people around me.
No, no, it's not a question of correlating.
I don't know.
See, it's like, uh, see, कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि if I have asked you to visualize something, your mind is into lot of things, so आपके लिए वो जॉय को महसूस करना आसान नहीं हो रहा है. As a result of which आपका दिमाग उधर ही जा रहा है, अटेंशन उधर ही जा रही है, right? Correct? That is what it seems to me like just now,
Okay. Okay. Okay.
right? So there is nothing, nothing wrong. Maybe you can look at that particular thing, that why that event, why that particular जो भी आपको दिखाई दिया, what was the purpose? Maybe वो आपको दिखाने की कोशिश कर रहा है, जैसे आपने कहा कि आप खुश नहीं हो सकते क्योंकि आप कैसे खुश होगे जब ये चीज आपको इतना तंग कर रही है, ये चीज आपको ऐसा महसूस करा रही है, राइट? तो आप कैसे उस चीज से जुड़े हुए हो, आपको क्या, क्या उससे डर है, क्या फियर है, किस प्रकार का आपके मन के अंदर उसको लेकर चीज है, and how you can work on it, you know, correct,
Okay. हाँ जी। जी।
right? और किसी को कुछ शेयर करने का?
जी।
<clears throat>
मैम एक चीज मैं इस कोर्स के बारे में जानना चाहती हूँ।
हाँ हाँ बोलिए।
Actually I am highly energy sensitive, मतलब मैं कहीं भी क्राउड में जाती हूँ and I pick up some energies, and I have tried lot of modalities to you know cut my cords और cord diversion and many kind of meditations just to you know uh, protect my energies, but somehow uh, nothing really works.
okay. hmm.
So, uh, will there be any kind of uh, psy- psychic protection uh, thing in the course?
hmm. या ऑफ कोर्स Psychic Protection तो होएगा ही, there is grounding, Psychic Protection, ये तो नॉर्मल चीजें होती हैं When you are doing weather cord cutting और एनीथिंग, राइट?
Mm-hmm. Mm-hmm.
तो वो तो होएगा ही। इट इज नॉट के Psychic Protection are exceptional Psychic Protection which we are doing, but yes certain normal processes जो हम यूज कर सकते हैं व्हेनेवर जब हम किसी भी चीज के साथ डील कर रहे हैं।
Mm-hmm.
सो वो होगा ही।
Okay.
There are some people जो बहुत ससेप्टेबल होते हैं, they get very much attached. Again it can be कि आप काफ़ी एम्पैथेटिक हो, आप sensitive हो, सो कहीं ना कहीं वो जो आपका क्लेयर है वो ज़्यादा डेवलप्ड है।
Yes, I am. Yes, I am. Mm-hmm.
It is part of the healer because as a healer we are sensitive, लेकिन we have to know how to restrict that.
Mm-hmm.
We have to know how to keep ourselves disassociated.
Yes.
So वो प्रैक्टिस भी आप सीखोगे, because it's not just important of being associated, it's not just important of being, uh, connected, but it is also important where we have to keep the distance, है ना?
Okay. Mm-hmm. Yeah, maybe I'm not good at uh, keeping those boundaries intact.
हाँ, yeah, correct, right.
So, okay,
So that will also be taught to you because you have to learn that also.
okay.
Otherwise, आप कोई भी काम ऐसा करोगे then you will be always drained. You will always feel, uh, uh, you are unable to go for further because आप कहीं ना कहीं,
Yeah, it affects my uh, health uh, uh, drastically most of the time.
yeah, correct, right. So most of the psychic people find कि they get, uh, somewhere too much involved and they cannot move further,
Yeah,
right?
yeah.
So it will, through this processes and as we do this journey, you will learn to keep yourself clean and cleanse.
Mm-hmm. Okay. Thanks a lot, ma'am.
Okay, welcome. Uh, और किसी को कुछ पूछना है सो आप पूछ सकते हैं, otherwise, uh, we can end the session today. And, uh, of course, um,
Ma'am, what will be the timings and timings, ma'am?
uh, actually day Tuesday and Thursday है.
Uh,
Uh, just now what I have got the circular, it is of 11 o'clock, but, uh, I was, uh, expecting the, I think the cl-, I was told the class is in the evening. So I need to just check with them,
okay.
confirm on the time.
Evening, what time it will be? Suppose if it is there in the evening.
Uh, around 5:30 or 7:30, one of these timings.
Oh.
Um, what what will be the fee, ma'am?
So, mm, just a minute.
Ma'am, I have a question.
हाँ बोलिए ना।
Ma'am, जब भी मैं कुछ लाइक किचन में होती हूँ या कहीं पे भी होती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है जैसे मेरे पीछे कोई है, लेकिन मैं घूम के देखती हूँ तो कुछ नहीं होता।
हम्म। हम्म।
ये मेरा इल्यूजन है या क्या, मुझे समझ में नहीं आता। मतलब लगता है ऐसे कुछ पास ऑन हुआ है, कोई मूव किया है, पर कोई नहीं होता।
तो आप क्या क्या प्रैक्टिस करते हो?
मैं अभी बस रेकी मैंने शुरू करा है, लेवल टू पे हूँ मैं।
Okay. हाँ, so maybe you are sensing some energy. It is nothing to fear. आपको फियर करने की जरूरत नहीं है। Um, and if you feel that you don't want to be disturbed, then आपको इस तरह से चीजों को करना होगा wherein you are closing that part of yours, अगर if you don't want, है ना, because not everybody wants that somebody is passing by, somebody is going, somebody, something is happening around, है ना, करेक्ट?
Okay.
सो हम जब सेंसिटिव होते हैं तो हम ये सब चीजें पिकअप कर लेते हैं,
Right.
और तुम है।
लेकिन हमेशा तो हम नहीं चाहेंगे ये सब चीजें करना। सो आपको स्विच ऑफ करने को भी आना चाहिए, so that you will be taught how to do.
जी। Okay. In your class only?
Uh, yeah, yes, you can say that. I teach that in mediumship, but I can teach here also. That's not a problem.
Okay.
नमस्ते मैम।
हाँ, नमस्ते। अरे देवकी। हम्म।
हाँ, यस मैम। मैम मेरा ये क्वेश्चन था कि हमने तो कॉर्ड कट कर दी और हमें पता है ये पर्सन से हमें नहीं रखना है, तो हमने हमारे सारे कॉर्ड कट कर दिए, बट वो सामने वाला फिर भी हमें याद करता है या हमारे साथ जुड़ना चाहता है, तो क्या फिर से हमारी कॉर्ड जुड़ जाती है?
हाँ। हम्म। हम्म। नहीं नहीं, जब आपने अपनी तरफ का हिस्सा काट दिया तो उसकी तरफ का हिस्सा भले ही जुड़े रहे, पर क्या वो आप तक पहुंचेगा फिर?
हम्म, ओके।
खुद सोचो ना, अगर कोई चीज आप दोनों के बीच में है, अगर आप अपनी तर, आप अपनी तरफ से ही काट सकते हो, दूसरे की तरफ से तो नहीं काट सकते ना, राइट?
यस, हाँ।
लेकिन जब आप दूसरे की तरफ का, काट अपनी तरफ से काट दोगे तो उसका छोर जो आपसे अटैच था वो तो गिर जाएगा ना।
हाँ। ओके, तो फिर से हमारे हाँ।
और जब वो गिर जाएगा तो आप तक कैसे पहुंचेगी चीज?
Okay ma'am, thank you.
Correct.
Hi ma'am, I have a question.
हाँ बोलिए।
Ma'am, आपका अगर टाइमिंग साढ़े पाँच का हुआ, I am in Australia right now, तो यहाँ पे तो अ, साढ़े नौ दस हो जाते हैं रात के, तो क्या मैं इस टाइम आपका कोर्स ज्वाइन कर सकती हूँ रात को?
हम्म। मैं खुद ही ऑस्ट्रेलिया में हूँ। आप कहाँ रहते हैं ऑस्ट्रेलिया में?
ओके मैम, मैं मेलबर्न में।
ओह wonderful. I stay in Brisbane.
आप? Okay ma'am, तो मैम फिर तो कोई दिक्कत नहीं है रात का तो।
हाँ, मैं मेरे, मेरे को टाइम का जस्ट कंफर्म करने दीजिए, Because आप लोग सब में से ज़्यादातर लोगों को क्या टाइमिंग सूटेबल रहेगा?
ओके।
आप अ, जितने लोग ज्वाइन करना चाहते हैं, आप एक आइडिया दे सकते हैं जिनको टाइमिंग का क्या,
मैम
Ma'am the same.
Ma'am evening का साढ़े सात बजे सही रहेगा।
मॉर्निंग में ग्यारह बजे।
और सबको?
11 is also okay, ma'am.
या या
Ma'am morning
मैम मॉर्निंग और आफ्टरनून भी सही है मेरे साथ, क्योंकि इवनिंग में काफी सारे क्लासेस रहते हैं, मेरे खुद के काम भी रहते हैं मैम। <laughs>
Okay, you can do one thing. Uh, maybe of course आप लोग अभी तो ग्रुप में नहीं है, but see I just tell you, आप अपना टाइमिंग का एक तरह से आइडिया दे सकते हैं, and maybe accordingly we will work out on one mutual timing. We have a slot, एक इलेवन ओ क्लॉक का स्लॉट है या फिर फाइव थर्टी या सेवन थर्टी का स्लॉट होता है, right?
Ma'am seven seven thirty या eleven,
Ma'am, 11 o'clock is fine.
Ma'am 11 और
seven
मैम मेरा
5:30.
Ma'am, 11, 11 is fine.
seven thirty और eleven.
Eleven is fine. Okay, let me see. अगर okay, now let me tell you जो प्राइस uh, है या जो भी एनर्जी एक्सचेंज है, as per the message which I have got, so it is maximum price जो है वो सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड है, but after the discount it is three one five eight, जो कि एग्जिस्टिंग मेंबर्स के लिए है। But this is if you join today. Okay, so just check with them अगर आप एनरोल आप करते हो तो ये, otherwise they have said that they will increase the price. For the new participants it is after discount is four two one four. This is I am talking about today's price. Okay,
Ma'am, is there any installment available for newcomers?
yeah yeah it's there. Yes, installment is always there. So आप एडमिन um, से बात कर सकते हैं, आपके पास एडमिन का नंबर होगा ना?
Okay. Yes, ma'am. I'll, I will speak to them then.
Um,
Thank you.
Ma'am मुझे एक और क्वेश्चन पूछना था आपसे।
हम्म हम्म
मैम जैसे Psychic Abilities में हम अपनी बॉडी पेन्स की भी रिलीज कर सकते हैं प्रॉब्लम्स कॉर्ड कटिंग्स में, जैसे नी पेन है, cord cutting में मैम सा- इस कोर्स में हम अपनी हेल्थ इश्यूज को भी अ, ठीक कर सकते हैं कॉर्ड कटिंग से।
साइकिक क्या? सॉरी, Psychic एबिलिटी से?
जैसे नी की पेन है, वो कहते हैं किसी ना किसी से हमारा हमारा मेंटली हम किसी से इतना परेशान होते हैं, कोई हमारे दिमाग में चल रहा है कि हमारे नी पे पेन आता है, तो क्या ये चीजें उसमें होती हैं कि हम?
हम्म हाँ, ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स। तो कॉर्ड कटिंग स्पेसिफिकली अगर आपको पता है या जैसे मैंने डिस्कस किया पहले, सो बेसिकली जो आपके फटीग्स हैं, जो भी आपकी नमनेस है, जो भी आपका फिजिकली मेंटली जो ड्रेन महसूस करते हैं आप, वो सबको रिमूव करने के लिए ही कॉर्ड सबसे ज्यादा हेल्प करते हैं ना। सो आप हाँ,
और मैम एक ना मुझे जो खुद को लगता है कि मैं कोर्सेज काफी सीख चुकी हूँ, लेकिन ये ना कंटिन्यूटी में मेरे से होते ही नहीं है कोर्सेज।
ओके।
मैंने पहले भी काफी, जैसे शिल्पी मैम से मैंने ऑटोमेटेड राइटिंग ई एफ टी सीखा, जब तक वो कोर्स चल रहा होता है मैं कंटिन्यूटी में करती रहती हूँ उसकी प्रैक्टिस, लेकिन जब कोर्स खत्म हो जाता है वो कंटिन्यू हो ही नहीं पाता।
हम्म। ओके।
जितनी मर्जी कोशिश कर लो, कुछ ना कुछ आ ही जाता है लाइफ में, कभी कुछ कभी कुछ।
हम्म।
तो सभी कहते हैं कि तू पहले कोर्सेज कर, पहले ही उनकी प्रैक्टिस कर, फिर नया कोर्स ज्वाइन कर।
हम्म।
तो आई एम स्टिल कंफ्यूज कि अगर मैं ये कोर्स ज्वाइन करती हूँ तो ये तो नहीं हुआ कि मैं करी जा रही हूँ करी जा रही हूँ, लेकिन है ना कि कुछ हासिल कुछ नहीं होगा <laughs> ऐसा।
हम्म। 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 नहीं नहीं, तो देखिए आप जो भी और कोर्सेज हैं उसके अंदर आप क्या कर रहे हो, आप चीजों को सीख रहे हो, आप उनको यूज नहीं कर रहे हो, राइट? ये जो कोर्स है वो आपका एनहांस कर रहा है जो भी आपने सीखा अभी तक।
Yes ma'am.
Right?
Okay ma'am.
So it is not something जहाँ पे कि आप एक नया पर्टिकुलर प्रोसेस सीख रहे हो, but of course there are cord cutting में lot of processes are there. So, um, uh, वो एक अलग बात है, लेकिन ये जो भी आप इसके दौरान सीखोगे वो आपका, um, not only just health wise में बेटर करेगा, बट आपने जो भी प्रोसेसेस सीखे हैं उनको भी बेहतर बनाएगा, सो that आप उनको यूटिलाइज कर सको, right?
Okay ma'am, okay. Just यही कंफ्यूजन था कि अब मैं कोर्स ज्वाइन करूँ, फिर सब लोगों ने कहना कि कोर्स ज्वाइन कर लेते लेकिन तू।
हाँ, सो या so it is not with the purpose of के भाई आप एक नया, एक नया किताब सीखने की कोशिश कर रहे हो, एक नई तरह की टेक्निक सीखने की कोशिश कर रहे हो जो कि और सब नॉर्मल चीज़ों से बहुत फर्क है, और फिर आपको सोचना होगा कि उसको कैसे यूज करना है। ये जो आप सीखोगे इसके अंदर वो आपके जो भी, अ, नॉर्मल लाइफ है, चाहे आप कोई चीज़ यूज करो ना करो तो भी वो आपको मदद करेगा। In fact I Always say कि ये एक पर्टिकुलर ऐसा कोर्स है जो कि आपको यंगस्टर्स, टीनेजर्स को भी मोटिवेट करना चाहिए, जिससे कि वो भी इस तरह की चीज़ों को सीखें, because finally हम ये सब चीज़ों को, अ, अपने करियर में, अपने नॉर्मल स्टडीज़ में, एवरी चीज़ में यूज़ कर सकते हैं अगर हम इंट्यूटिवली स्ट्रांग हो और हमारे क्लियर्स बेटर।
okay ma'am. मैम इसमें हमारे क्लियर्स बेटर होंगे तो।
यस, ऑफ कोर्स, वही है ना उसका पर्पस।
Okay.
सो आपके चाहे वो Chakras है, चाहे ऑरास है, चाहे आपके क्लेयर्स है, आपका Psychic Protection, सब कुछ बेहतर होएगा।
Okay ma'am, thank you ma'am, thanks a lot.
Right? Okay.
Uh, ma'am, excuse me.
हाँ, yes.
Actually, suppose if, uh, with a family member, uh, some aspects they'll be troubling us, but we love them and they are really good to us in other aspects. So can we cut those cards only, uh, which are troubling us? Like, uh, uh, is it possible?
No, no. So, of course, we have to see what cords have to be cut, to what extent they have to be handled, है ना?
Uh-huh. Oh.
Uh, as I said, कि not all the cords are, uh, negative, and some cords are important also. They are essential also, and, uh, they help, uh, in giving us that kind of a connectivity and, uh, uh, energy. But, uh, uh, having too much of it or, uh, too, um, uh, many skeletons of it is not good. So ये it's like जैसे आप pruning, clearing करते हो, जिसमें कि आप ऑब्वियसली एक पर्टिकुलर चीज की जड़ को तो नहीं तोड़ देते हो, राइट?
Hmm. Hmm.
है ना? सो वो मैं आपको बताऊँगी कि किस तरह से करना है।
Hmm.
So it's not something which is, uh, uh, plain and simple rule, है ना?
Okay.
Correct?
No. Okay, ma'am.
Okay. Okay, हाँ, so, um,
So where will be the link shared for payment?
Ma'am, I have a question.
I am sorry, I have a question कि अ, मुझे साइकिक सर्जरी के बारे में भी जानना था कि वो क्या होता है और वो को किस लेवल पे हमें सिखाया जाएगा।
हाँ जी।
और अ, और मैम अ, किसी पर्सन के साथ अगर हमारी बहुत ज्यादा मतलब नेगेटिव एक्सपीरियंसेस रही है तो उनके साथ कॉर्ड कट करनी चाहिए या फिर अ, सिर्फ होपोनोपोनो प्रेयर करके पश्चाताप करे कि ताकि वो नेगेटिव एनर्जी ठीक हो जाए, हील हो जाए, या फिर अ, उस पर्सन के साथ ना करके उस नेगेटिव एक्सपीरियंस के साथ हम लोग कॉर्ड कट कर, करना चाहिए ताकि वो एक्सपीरियंस जो हमारी नेगेटिव है वो नेगेटिविटी उसके साथ हम क्या करें, मतलब is it okay to you know cut cord with the negative जो जिसको हम बोल रहे हैं कि ये नेगेटिव पर्सन है, suppose maybe he is not negative, maybe हमारे past karmas they are related, right, maybe हम लोगों ने कुछ किया होगा इसीलिए वो एक्सपीरियंस आ रही है, तो क्या करना चाहिए मैम इस इस अ, ये
हम्म। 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 hmm. हम्म। नहीं नहीं, there are cords connected to the lessons. So we have to realize what are the cords which are connected with that kind of a lesson. It is, uh, whether that lesson has been learned, where it is standing. So, uh, you will, we will go through all that process also. In इसके दौरान इसमें है with respect to the cords which are connected with respect to the lessons. Okay. So वो चीज पे आप करेंगे। Ho'oponopono is a good exercise to do for any kind of a thing. लेकिन, uh, uh, we will be doing with respect to, uh, other processes, right? So जैसे कि unequal relationships आपने बात की जैसे, right, which have the lessons attached.
ji ma'am, yes.
So that will, वो भी काम इसमें होगा। Now, with respect to your psychic surgery, this is not a psychic surgery जो कि आप रेकी के बारे में बात कर रहे हो। So that's not something जो हम इसके अंदर कर रहे हैं. But of course, there is removal of the cord and cutting of the cord and maybe, you know, um, into that past event.
क्या है? photo
तो वो सब प्रोसेस होगा. Uh, please keep your muted, muted. So वो अलग बात है, लेकिन, um, ये, um, it's not, uh, psychic surgery of Reiki and all, huh? I am not referring to that.
Okay okay okay.
वो डिफरेंट चीज है।
हाँ, actually I was not aware of this, so क्या कहाँ क्या रिलेटेड है, फर्स्ट टाइम।
नहीं, नहीं।
ठीक है ma'am, okay ma'am, thank you so much.
Okay. ठीक है। So I think, uh, uh, for everyone it's very clear. Uh, there will be no, there cannot be a class after 9 o'clock. Somebody has asked because 9 o'clock मुझे सूट नहीं होता है. 9, uh, they, it will not, never be around 9. And, um, uh, for, uh, 7:30, uh, or 5:30, if it is there, possible. Otherwise, we will go with 11 o'clock timing. So आप, um, जो भी, um, uh, suitable है, I think if everybody is comfortable with 11 o'clock, then we can go with 11 o'clock time.
Right? I think majority people are okay with 11.
Yeah, ma'am. 11 is okay.
या सो आई थिंक हम 11 रख सकते हैं। जिनको अटेंड करना है वो आ ही जाएँगे अपने आप ही। Right? Correct?
Correct. Thank you ma'am.
है ना? Okay, thank you. So आप आज कांटेक्ट कर सकते हैं नेहा से, बिकॉज फिर बाद में मुझे मत बोलिएगा कि I have not communicated the message that the fees structure is changed.
Thank you.
Yeah okay, thank you, thank you everyone.
Thank you. Thank you ma'am.
Thanks to everyone.
Thank you ma'am.
Thank you ma'am, thank you.
Thank you.